अपने स्थानों पर खड़े हो जाए। हाथों उठ-, हाथों को उठाकर प्रभु से कहे, प्रभु तू मेरे साथ आज बात कर, मैं तेरी आवाज़ को प्रभु सुनना चाहता हूँ। प्रभु से कहे, पवित्र आत्मा आप मेरे से बात करिए। सब कुछ बाजू पर रख दीजिए प्यारो। क्या लेकर आए हो? आपकी दर्द, आपकी तकलीफ, आपकी बीमारी, आपके प्रश्न, घर जाकर क्या करना है, सिर्फ उसकी ओर कान लगाए। वो आपसे बात करेंगे, वो आपसे बात करेंगे प्यारो। आप उसकी आवाज़ अगर सुनने को तैयार हो, हाथों को उठाकर कहे, प्रभु मैं आपकी आवाज़ सुनने के लिए तैयार हूँ। अभिषेक कर दे मुझे तेरी रूह से, ताकि मैं बन सकूँ हूबहू तेरे जैसे। अभिषेक कर दे मुझे तेरी रूह से, कि मैं बन सकूँ हूबहू तेरे जैसा। ओ दुगना और ताजा हो अभिषेक आज मुझ पे। ओ दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभी से आज मुझ पे। एक और बार गाए, हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभी से। ऊंची आवाज में मिलकर गाए, हो दुगना दुगना पहले से ज्यादा ज्यादा हो अभी से आज मुझ पे। हाय परमेश्वर, ये हमारी प्रार्थना है। और ताज़ा और ज़्यादा अभिषेक लेकर हम यहाँ से जाए।
आने वाला सप्ताह आपके अभिषेक में और बढ़ने का सप्ताह बन जाए। आने वाला सप्ताह और विजय को देखने का और आशीषों को देखने का, आपसे सामर्थ पाकर विजयी जीवन जीने का सप्ताह बन जाए। और इसलिए हमें क्या करना है, आज हमसे आप बात करिए। आपके वचन को भेजकर हमें आत्मिक, मानसिक, शारीरिक, पारिवारिक हर एक रीति से प्यारे खुदावंद चंगा करिए। इस समय के विरुद्ध कार्यरत हर एक दुष्ट आत्माओं के ऊपर हम अधिकार लेते हैं। शैतान के हर एक कामों को यीशु मसीह नासरी के नाम से निष्फल करते हैं, बांध देते हैं यीशु मसीह के नाम में। आपकी महिमा यहाँ पर हो पाए प्रभु। हमारी दुआ यीशु मसीह के नाम से मिलकर कहे आमीन। हालेलुया। कुछ समय से प्यारो हम अभिषेक के विषय में, प्लीज बैठ जाएगा। पिछले कुछ समय से हम अभिषेक के विषय में सीख रहे हैं। फिर से यहाँ यशायाह 10 और 27 हम रखेंगे और हम मिलकर पढ़ेंगे। यशायाह 10वां अध्याय और उसकी 27वीं आयत, 27 आयत। आइए हम मिलकर पढ़े। प्रभु का वचन अभिषेक के विषय में क्या कहता है, हम मिलकर उससे पढ़ना चाहते हैं। आइए मिलकर पढ़े। उस समय ऐसा होगा कि उसका बोझ तेरे कंधे पर से और उसका जुआ तेरी गर्दन पर से उठा लिया जाएगा, और अभिषेक के कारण, बोलिए और अभिषेक के कारण, बोलिए और अभिषेक के कारण वह जुआ मतलब बोझ तोड़ डाला जाएगा। हालेलुया। हाथों को उठाए और कहे, अभिषेक के कारण मेरे जीवन से हर एक बोझों को तोड़ डाला जाएगा। अगर विश्वास करते हो तो ऊंची आवाज में कहे आमीन। हालेलुया। हमने आपको सिखाया था अभिषेक क्या है। अभिषेक मतलब परमेश्वर की क्षमता, उसकी सामर्थ। जब वो आपके ऊपर आती है वो हर जुए को, हर बोझ को तोड़ देती है। लास्ट टू लास्ट संडे हमने आपको सिखाया था, आप एक सफर शुरू कर चुके हो, आमीन। और वो सफर का एंड है ब्लेसिंग्स, वो सफर का अंत है आशीष है। प्रभु ने आपको आशीषित भविष्य के लिए चुना है। दाऊद एक शेफर्ड बॉय था, एक सामान्य चरवाहा, लेकिन परमेश्वर ने उसे सिर्फ चरवाहा बने रहने के लिए नहीं चुना था, परमेश्वर ने उसे राजा बनने के लिए चुना था। हालेलुया। हमने देखा था प्रभु ने हमारे लिए ऐसी आशीष तैयार रखी है, ना जो हमारे कानों ने सुनी है, ना जो हमारी आंखों ने देखी है। हालेलुया।
उत्तम भविष्य प्रभु ने आप सभी के लिए, जितने भी लोग सुन रहे हैं यहाँ पर ऑनलाइन, सभी के लिए प्रभु ने उत्तम भविष्य तय किया हुआ है। और वो भविष्य की ओर प्रभु आपको ले जाना चाहते हैं, वो भविष्य प्रभु आपको देना चाहते हैं। और वो एक सफर है, वो एक एक करके कदम आप उसकी ओर बढ़ा रहे हो और वो सफर में परमेश्वर का अभिषेक आपकी सहायता करेगा। आमीन। दाऊद को एक चरवाहे से एक राजा बनने के लिए अभिषेक दिया गया, सामर्थ दी गई, ज्ञान दिया गया, परमेश्वर की क्षमता उसके अंदर रखी गई ताकि वो शत्रुओं पर विजय पा सके, ताकि फेवर पाए, ताकि आशीष पाए, ताकि उसके रास्ते खुले। और जैसे ही उसका अभिषेक हुआ, वो सामान्य चरवाहा बनकर नहीं रहा। स्टेप बाय स्टेप हमने देखा था, प्रगति करता गया, प्रोग्रेस करता गया, एक के बाद एक कदम आगे की ओर बढ़ाता गया। किस चीज की ओर? जो चीज के लिए, जो चीज के लिए उसका अभिषेक किया गया था। हालेलुया। प्रभु पिछले कुछ समय से आपको अभिषेक कर रहा है, उसका मतलब है जो आशीषित भविष्य प्रभु ने आपके लिए रख छोड़ा है, उसकी ओर आपकी प्रोग्रेस, प्रगति शुरू हो चुकी है, सफर चुर-, शुरू हो चुकी है। आमीन। आपको एक के बाद एक स्टेप ऊपर जाना है, जैसे दाऊद को प्रभु ले गया। आमीन। और वो काम प्रभु का अभिषेक करेगा, वो सामर्थ प्रभु की आत्मा देगी उसके अभिषेक के द्वारा। आमीन। हमने पिछले संडे देखा था, पिछले के पिछले संडे, जब प्रभु के दास के द्वारा परमेश्वर ने दाऊद का अभिषेक किया, उसके जीवन में क्या हुआ हमने देखा था। तुरंत उसके लिए आशीषों के द्वार खुल, खुलने लगे। आमीन। सबसे पहला वो जो दाऊद एक सामान्य शेफर्ड बॉय था, सामान्य चरवाहा था, उसके लिए द्वार खुले और साउल ने, जो वहां का राजा था, उसने अपने महल में दाऊद को बुलाया। जैसे ही दाऊद का अभिषेक हुआ, किसी ने उसकी सिफारिश नहीं करी थी कि इसकी महल में जॉब लगवाओ। दाऊद ने एप्लीकेशन नहीं दी थी, दाऊद ने सब जगह कहकर नहीं रखा था कोई वैकेंसी हो तो बताना। सामने से अपॉर्चुनिटी, सामने से आशीष उसको ढूंढते हुए आई। आमीन। जैसे ही उसका राजा बनने के अभि-, लिए अभिषेक किया गया, दाऊद की महल में जॉब लग गई।
वो साउल के लिए, राजा के लिए वो वीणा बजाता था और उसके बजाने से राजा के अंदर से दुष्ट आत्मा चली जाती थी। सामर्थ के काम शुरू हो गए। हालेलुया। हमने देखा था जब दाऊद का अभिषेक किया गया, उसको प्रभु बढ़ाता गया, वो राजा का दामाद बना। हमने देखा था पहला शमूएल 19 और 8 में उसने पलिस्ती लोगों के ऊपर विजय पाई। लेकिन हमने ये भी देखा था उसके सफर में चढ़ती के साथ साथ कुछ बाधाएँ भी आई, चैलेंजेस आई, पड़कार आए। लेकिन उस पड़कार में, उस चैलेंजेस में दाऊद डटा रहा। वो ये नहीं बोला कि मैं अभिषेक हूँ। उसने अपना अभिषेक बनाए रखा, प्रभु में बना रहा और पड़कारों से, चैलेंजेस से, सामने जो भी परिस्थिति आई उससे लड़ता रहा। हमने देखा था पहला सैमुअल 21 और 10 में उसको राजा साउल से भागकर कहीं और जाना पड़ा, क्योंकि साउल उसे मार डालना चाहता था। और जब वो भागकर गया, कहां पर गया था? वो दुश्मन देश के राजा के वहां शरण लिए। उसने भागकर ऐसे राजा के वहां शरण ली जिसके योद्धा को उसने मारा था, गोलियात को। अब वो छोड़ने वाला नहीं था और उसे वहां जाकर नाटक करना पड़ा कि वो पागल है। उसने मुंह से लाल टक टपकने दिया और ऐसा नाटक किया जैसे वो पागल है, और लोग उसको देखकर कहने लगे, ये सही में दाऊद है जिसने गोलियात को मारा, जिसने इतने सारे शत्रुओं को मारा, सही में ये वो दाऊद है जिसका अभिषेक किया गया था। लोग क्वेश्चन करने लगे, क्या सचमुच ये अभिषेक है या नहीं? लेकिन वहां लिखा है दाऊद मौन रहा। वो जानता था ये समय जवाब देने का समय नहीं है, जवाब देने का समय प्रभु लाएगा। ये समय तो मुझे सिर्फ प्रभु में बना रहना है, ये समय तो मुझे सिर्फ प्रभु के प्रति विश्वास योग्य बना रहना है। लोग भले मेरे विरुद्ध कुछ भी कहे, परिस्थिति आज मेरी बिगड़ी हुई है, लेकिन मैं उत्तम भविष्य की ओर मेरी सफर जारी रखूंगा। उसने हार नहीं मानी, उसने त्याग नहीं दिया विश्वास, उसने कुड़कुड़ाहट नहीं करी। प्रभु मैं तो अभिषेक किया गया था राजा बनने के लिए, राजा बनना तो दूर, या शत्रु के देश में मुझे भागकर शरण लेनी पड़ रही है, पर वो अभिषेक कहाँ है? मेरा अभिषेक किया गया राजा बनने के लिए मैं कहाँ पड़ा? कोई क्वेश्चन नहीं, कोई कुड़कुड़ाहट नहीं, सफर जारी रखा, विश्वास में बना रहा। हालेलुया। और धीरे धीरे करके प्रभु उसे और भी आशीषित करता गया। आमीन, हालेलुया। आज दो बातें और इंपॉर्टेंट दाऊद के जीवन से हम सीखेंगे। यहां तक हमने सीखा था। दूसरी दो बातें बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो हम आपको सिखाना चाहते हैं और फिर हम आखिरी दुआ में जाएंगे। पहला शमूएल बाईसवां अध्याय और पांचवी आयत। पहला शमूएल बाईस और पांच, प्लीज पढ़िएगा।
आइए हम पढ़े पहला शमूएल बाईस और पांच। फिर गाद नामक एक नबी ने दाऊद से कहा, इस गढ़ में मत रह, चल यहूदा के देश में जा। और दाऊद चलकर हेरेत के जंगल में गया। यहां पर एक नबी आता है। कितने लोग सुन रहे हैं? हाथों को उठाए जितने लोग सुन रहे हैं। यहां पर एक नबी आता है, गाद नामक एक नबी। उसने दाऊद से कहा, इस गढ़ में मत रह, यहूदा के देश में चला जा। एक अभिषेक व्यक्ति जिसको राजा बनने के लिए अभिषेक किया गया है, उसको परमेश्वर का दास आकर कहता है तुझे यहां पर नहीं रहना है, तू ये जगह छोड़ दे और किसी जगह पर चला जा। और क्या हुआ? और दाऊद चलकर हेरेत के जंगल में गया। एक अभिषेक व्यक्ति प्रभु के दासों की बातें सुनता है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज कुछ ऐसी बातें हम आपके आगे रखेंगे प्यारो, अगर उसके ऊपर आपने ध्यान दिया, बहुत सारे ब्लॉक किए गए आशीष आपके जीवन में खुलेंगे। आपको भी नहीं पता रहेगा कि क्यों मैं आशीषित नहीं हूं, क्यों मैं आशीष नहीं पा रहा हूं। दाऊद ने अभिषेक होने के बाद प्रभु के दास जो उसे बताए, बता रहे थे वो सुनना जारी रखा। गलतफहमी में नहीं रहना। प्रभु आपको अभिषेक कर रहा है, उसके साथ साथ अथॉरिटी के जिसके आपको अधीन प्रभु ने रखा है, प्रभु के दासों के अधीन रहना जारी रखे, उनकी सुनना जारी रखे। कई भेड़ें ऐसी होती है कुदक पुदक करती जा, जाती है, कभी यहां कूदती है, कभी वहां, कभी हमें व्हाट्सएप पर मैसेज आता है, कोई पास्टर हमें भेजते हैं, वहां भी हमें दिखती है। अथॉरिटी के अधीन नहीं है, अगुवों के अधीन नहीं है, उनको पता नहीं है उनका बाड़ा है, उनको पता ही नहीं बाड़े जैसी कुछ चीज होती है, प्रभु की व्यवस्था रूपी कुछ चीज होती है। कभी यहां कभी वहां कुदक पुदक करती है और उनके जीवन में आखिर में वो फंसते हैं। और जब फंसते तब अनॉइंटिंग काम नहीं करता। अभी मैं प्रूव करूंगा, तब वो दास आपके लिए दुआ करेंगे लेकिन काम नहीं होगा। क्यों नहीं होगा अभी हम सीखेंगे। प्रभु का दास दाऊद अभिषेक होने के बाद प्रभु के दास नबी की बात को सुनता है। पहला शमूएल तेईस और दो पढ़े। पहला शमूएल तेईस और दो।
पहला शमूएल तेईस और दो, फटाफट रखिए। यहां पर क्या लिखा है? पहला शमूएल तेईस और दो, तब दाऊद ने यहोवा से पूछा, क्या मैं जाकर पलिश्तियों को मारूं? यहोवा ने दाऊद से कहा, जा और पलिश्तियों को मार, मा, पलिश्तियों के, पलिश्तियों को मार के किले को बचा। अभिषेक व्यक्ति हमेशा प्रभु की आवाज को सुनता है। आमीन। प्रभु के दास के द्वारा, वचन के द्वारा वो प्रभु की आवाज को सुनना जारी रखता है। एक और हम वचन पढ़े, पहला शमूएल चौबीस और चार, पहला शमूएल चौबीस और चार मिलकर हम पढ़े। तब दाऊद के जनों ने उससे कहा, सुन, आज वही दिन है जिसके विषय यहोवा ने तुझसे कहा था, मैं तेरे शत्रु को तेरे हाथ में सौंपूंगा कि तू उससे मन माना बर्ताव कर ले। तब दाऊद ने उठकर साउल के बागे की छोर को छिप कर काट लिया। नेक्स्ट आज। इसके बाद दाऊद, दाऊद साउल के बागे की छोर को काटने से पछताया। ध्यान से सुनिए, यहां पर साउल एक समय प्रभु ने उससे भी अभिषेक किया था राजा बनने के लिए। अब उसके ऊपर अभिषेक नहीं है, प्रभु ने उसे राजा बनने से नकार दिया क्योंकि वो परमेश्वर के प्रति विश्वास योग्य नहीं रहा। लेकिन क्योंकि एक समय का वो अभिषेक किया गया व्यक्ति था, दाऊद के साथ के जो लोग थे, एक दिन ऐसा आया कि ये साउल जो अभिषेक राजा था, दाऊद के हाथों में सौंप दिया गया। दाऊद और साउल राजा एक ही जगह पर थे, साउल को पता नहीं था। वो गुफा में एक और साउल था, दूसरी ओर दाऊद था, और साउल को पता नहीं था कि यहां दाऊद और उसके आदमी छिपे हैं। और दाऊद के लिए अच्छा अवसर था कि वो साउल को मार दे। और उसके लोग, उसके आदमी भी कहते हैं, तू उठ, आज ये वो ही दिन है, तेरा शत्रु तेरे हाथ में सौंप दिया गया है, और तू उठ और तेरे शत्रु को, मतलब साउल को तू मार दे। दाऊद शत्रु को, मतलब साउल को मारता नहीं है, सिर्फ उसके जो, उसका जो जब्बा था, उस, उसका एक कोर, उसका एक, अ, भाग वो काट लेता है, सिर्फ एक निशानी के रूप में कि प्रभु ने तुझे मेरे हाथ में सौंपा था, लेकिन मैंने तुझे मारा नहीं। वो कपड़े का एक टुकड़ा उसका काटता है, फिर भी उसे पश्चाताप होता है। इसके बाद दाऊद सा-, दाऊद साउल के बागे की छोर काटने से पछताया। क्यों? क्योंकि साउल अभिषेक व्यक्ति था। भले आज वो अभिषेक में नहीं रहा, भले आज उसने प्रभु को ठुकरा दिया है, लेकिन एक समय प्रभु ने उसका भी राजा बनने के लिए अभिषेक किया था। और इसलिए दाऊद ने सिर्फ उसके जब्बे का एक टुकड़ा काटा, उसके कपड़े का एक टुकड़ा काटा, तब भी उससे पश्चाताप होता है। मारने की बात तो दूर रही।
हालेलुया। अभिषेक आने के बाद दाऊद ने अभिषेक लोगों की इज्जत करना छोड़ा नहीं, उनको सम्मान देना छोड़ा नहीं, और उसके कारण उसके जीवन पर वो अभिषेक बना रहा। हालेलुया। कई बार हमें जब प्रभु का आत्मा अभिषेक करता है, सामर्थ पाते हैं, एक आध दो प्रार्थना भी सुन ली गई, कोई चंगे हो गए, किसी के जीवन में प्रभु ने काम भी कर लिया, अब हमारा आत्मिक जीवन उन्नति पा रहा है। अब पहले पंद्रह मिनट बाद प्रार्थना नहीं होती थी, अब एक घंटा हम दुआ करते हैं, उपवास भी करना चालू कर दिया, और अब अभिमान आएगा। अब प्रभु के दास तो बोले करें, अब मैं भी कुछ हूं, मैं भी अभिषेक्त हूं। अभिषिक्त व्यक्ति की निशानी है वो दूसरे अभिषिक्त लोगों का सम्मान करता है, अभिषिक्त प्रभु के दासों का सम्मान करता है, उन्हें ऑफेंड नहीं करता, उनके खिलाफ नहीं जाता। और अगर ये नहीं करता तो ही उनके जीवन में वो अभिषेक जारी रहेगा, वो अभिषेक काम करता रहेगा। दाऊद ने अभिषेक होने के बाद दूसरे अभिषिक्त लोगों को, प्रभु के नबियों को, प्रभु के दासों को सम्मान देना जारी रखा। हालेलुया। हाथों को उठाए और कहे, प्रभु मैं जब अभिषिक्त किया गया हूं, मैं आपके दासों का, अगुवों का, अभिषिक्त लोगों का सम्मान करना जारी रखूं। आमीन। अगर आप नहीं रखते तो वो अभिषेक आप गवा सकते जो आपने पाया है, या तो उसमें आगे नहीं बढ़ोगे, स्टक हो जाओगे, वो अभिषेक आपके जीवन में काम नहीं करेगा। प्यारो, रिस्पेक्ट करिए अथॉरिटी को, रिस्पेक्ट करिए प्रभु के दासों को। और ये बिब्लिकल है, हम वचन से आपको सिखा रहे हैं, हमें रिस्पेक्ट की भूख नहीं है, लेकिन ये प्रभु की व्यवस्था है। अगर ये नहीं करोगे आप जीवन में ये अभिषेक में नेक्स्ट लेवल में नहीं पहुंच पाओगे। हम गाते प्रभु और ज्यादा और दुगना, लेकिन हमें पता ही नहीं है क्यों दुगना अभिषेक नहीं हो रहा। अभी भी उतनी सामर्थ नहीं पा रहे जितनी पानी चाहिए। अभी हर संडे सामर्थ को पाते, अभिषेक को पाते, लेकिन पता नहीं वीक में कहां पर गायब हो जाता है। सैटरडे आते आते तो ठंडे हो जाते हैं, संडे फायर, सैटरडे ठंडे। हमें पता नहीं है क्यों ऐसा होता है, क्योंकि ऐसे कई कई छेद हमारे जीवन में है जो अभिषेक को हम गवा देते वो छेद के कारण, वो पापों के कारण, वो गलतियों के कारण। प्यारो, हमें प्रभु के दासों की रिस्पेक्ट करना है। आमीन, हालेलुया। एक आयत हम पढ़ना चाहते हैं प्यारो, अ, मैं कुछ बातें स्किप करूंगा ताकि, अ, हम समय बचा सके। मत्ती तेरहवां अध्याय और 57 आयत हम पढ़े। मत्ती तेरह और 57, मत्ती तेरह और 57, ध्यान से सुनिए। इस प्रकार उन्होंने उसके कारण, मतलब प्रभु यीशु के कारण ठोकर खाई, पर प्रभु यीशु ने उनसे कहा, भविष्यवक्ता का अपने देश और अपने घर को छोड़ और कहीं निरादर नहीं होता। प्रभु यीशु के कारण उसके ही गांव के लोग ठोकर खाते हैं। और आगे की आयत में पढ़ना घर जाकर, जब यीशु उनके गांव में जाते, वो लोग कहते चकित होकर, मत्ती तेरह और चौपन में, 54 में चकित होकर कहने लगे कि यह, इसको यह ज्ञान और सामर्थ के काम कहां से मिले? क्या यह कारपेंटर का बेटा नहीं है? और क्या इसकी माता का नाम मरियम और इसके भाइयों के नाम याकूब और यूसुफ और शमौन और यहूदा नहीं है? यीशु मसीह, सुनिए अब यहां पर देखिए, यीशु मसीह जब उनके गांव में गए, उनके गांव के लोग उनकी रिस्पेक्ट नहीं कर पाए। क्यों? क्योंकि यीशु मसीह उनके बी-, बीच में पड़े बले थे, बड़े थे, वहीं उनका जन्म हुआ, वहीं पर खेले होंगे, आस पड़ोस में लोगों ने उनको देखा होगा अपनी नजरों के सामने बढ़ते हुए। और इसलिए जब प्रभु यीशु सामर्थ के काम दिखाने लगे, वो लोग चकित होकर कहने लगे, ये यीशु मसीह तो हमारे बीच में ही पैदा हुआ, ये तो कारपेंटर का, सुथार का बेटा नहीं है, इसकी मां मरियम वो सामान्य एक लेडी नहीं है, तो ये कैसे इतने बड़े सामर्थ के काम कर सकता है? कैसे ये नबी भविष्यवक्ता हो सकता है? कैसे ये अभिषेक हो सकता है? क्यों उन्होंने ठोकर खाई? क्योंकि प्रभु यीशु उनके लिए फैमिलियर थे, उनके ही बीच पले बड़े, उनके ही नजरों के सामने बड़े हुए। और इसलिए प्रभु यीशु को देखकर वो विश्वास नहीं कर पाए। और आखिर में क्या हुआ? प्रभु यीशु ने कहा, भविष्यवक्ता अपने ही गांव में, शहर में, देश में निरादर पाता है, बाकी की हर जगह उसे आदर मिलता है, लेकिन जहां वो पला बड़ा वो ही लोग उसका आदर नहीं करते। और उसके कारण क्या हुआ? ध्यान से सुने, मत्ती तेरह और 58, और उसने वहां उनके अविश्वास के कारण बहुत सामर्थ के काम नहीं किए। सुन रहे हो ना?
वहाँ कहा? जो गाँव में यीशु मसीह का जन्म हुआ, जहाँ वो पढ़े बले, जहाँ उनका, उनकी परवरिश हुई, उनके अड़ोस पड़ोस के लोग वहाँ थे, उनका ही गाँव, उनके ही लोग, लेकिन वहाँ यीशु मसीह के ऊपर जो अभिषेक था वो काम नहीं कर पाया। यीशु मसीह ने वहाँ सामर्थ के काम नहीं किए। क्यों? उन लोगों के लिए यीशु मसीह एक आम इंसान थे, वो विश्वास नहीं कर पाए। वो इतने फैमिलियर थे, उनके साथ मिल जुले, मिले जुले थे, उनकी नजरों के सामने यीशु पड़े बड़े, उसके कारण उस अभिषेक का वो रिस्पेक्ट नहीं कर पाया, सम्मान नहीं कर पाया। कई बार पास्टर, प्रभु के दास दासी हमसे इतने फैमिलियर हो जाते हैं, हम उनकी रिस्पेक्ट नहीं करते। वो घर की मुर्गी की वो कहावत है ना, दाल बराबर। आपको पता है, ध्यान से सुनिए, वो ही दास दूसरों के लिए दुआ करता है और एकदम मृत्यु के करीब पहुँचे हुए लोग चंगे होते हैं, और वो ही दास आपके लिए दुआ करता है, आपका सिर दर्द भी नहीं जाता। रीजन पता चल रहा है आज? क्योंकि आप उनके ऊपर जो अभिषेक है उसका रिस्पेक्ट नहीं करते। वो हर संडे मिलते हैं, जब भी फोन करो उठाते हैं, आप उनको भैया भैया करते हो, गलत नहीं है, मत हमें और कोई नाम से मत बुलाए, नहीं एक, इसलिए नहीं कह रहा हूं कि आप और कोई ज्यादा बढ़ा चढ़ा कर करो काम, इसलिए हृदय से आप रिस्पेक्ट दो। क्यों? अगर रिस्पेक्ट नहीं देते, उनके ऊपर जो अभिषेक है वो आपके जीवन में काम नहीं करेगा। हम व्यक्ति को देखते, क्लियर कर दीजिए आपकी मानसिकता, व्यक्ति को मत देखिए, उसके ऊपर जो अभिषेक है उसको रिस्पेक्ट करिए। व्यक्ति कोई भी हो सकता है, कैसा भी हो सकता है, उसके अंदर निर्बलता हो सकती है, हो सकता है वो आपको डांट भी दे, लेकिन आपको ये याद रखना है, मैं व्यक्ति को नहीं देखूँगा, उसके ऊपर जो अभिषेक है वो पवित्र आत्मा की ओर से, मुझे उसका रिस्पेक्ट करना है। क्योंकि वो अभिषेक किसके थ्रू बहता है? व्यक्ति के थ्रू, पास्टर के थ्रू, पास्टर के थ्रू। और अगर पास्टर ऑफेंड हो गए, आपने उनका रिस्पेक्ट नहीं किया, वो अभिषेक नहीं बहेगा। उत्तराखंड में कोई बच्चा एकदम मरने पर है, फोन करते हैं, बोलते डॉक्टर ने मना कर दिया, अब ये नहीं जिएगा, डॉक्टर ने हाथ खड़े कर दिए, फोन पर दुआ करते, मरने के करीब जन, तुरंत जन्मा हुआ बच्चा मरने के करीब पहुँच गया था, वो चंगा हो जाता है फोन पर दुआ से उत्तराखंड में। और यहाँ आपके ऊपर हाथ रखकर दुआ करते आपका सर दर्द नहीं जा रहा।
क्यों? व्यक्ति सेम है, पास्टर सेम है, अभिषेक भी सेम है, लेकिन आपके अंदर वो अभिषेक का रिस्पेक्ट नहीं है। हो सकता है पास्टर के साथ आपके कोई रिलेशन बिगड़े हो, कहीं पर उन्होंने आपको डांटा हो, कहीं पर उन्होंने आपको कुछ कहा हो, कहीं पर आपने ऐसा कुछ काम किया वो ऑफेंड हो गए हो। पास्टर के लिए कई बार कठिन हो जाता है वो अभिषेक को रिलीज करना। वो आपके लिए नॉर्मल दुआ करके छोड़ देगा, आपको पता भी नहीं चलेगा दुआ करवाई लेकिन काम क्यों नहीं हुआ, क्योंकि आपने अभिषिक्त व्यक्ति को ऑफेंड किया, उनके खिलाफ गए, उनका इंसल्ट किया, उनके विरुद्ध बोले, उनके विरुद्ध कुड़कुड़ाहट की, आपने उनका रिस्पेक्ट नहीं किया। इसलिए वही अभिषिक्त व्यक्ति जिसके द्वारा बाहर अद्भुत काम होते लेकिन आपके जीवन में कुछ नहीं हो रहा। यीशु मसीह बाहर बड़े-बड़े काम करे लेकिन अपने ही गांव में, अपने ही शहर में कुछ नहीं कर पाए ज्यादा, सामान्य चमत्कार करके निकल गए, क्योंकि उनके ऊपर जो अभिषेक था उनके गांव के लोगों ने उसकी रिस्पेक्ट नहीं करी। प्यारो ध्यान रखें, पास्टर प्रभु के दास, उनका रिस्पेक्ट इसलिए करिए ताकि उनके ऊपर प्रभु का आत्मा का अभिषेक है। वो कौन है उसके कारण नहीं। इतने भी फैमिलियर ना हो जाए, जो मन में आया दिल में आया वो उनको बोल दो, इंसल्ट कर डालो। प्यारो वो बात आखिर में आपके ही कदमों में आकर गिरेगी। आइए एक और आयत हम पढ़े प्रभु के वचनों से, इब्रानियों उसका तेरहवां अध्याय और सत्रहवीं आयत। आप सीख रहे हो ना प्यारो, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हम आपको सिखा रहे हैं। यह बातें अगर नहीं सीखी समझी तो बहुत सारी आशीषों को आप खुद ब्लॉक करोगे। ध्यान से इन बातों को सीख लेना। इब्रानियों तेरह और सत्रह, इब्रानियों तेरह और सत्रह, अपने अगुवों की आज्ञा मानो और उनके अधीन रहो, क्योंकि वे उनके समान तुम्हारे प्राणों के लिए जागते रहते हैं, जिन्हें लेखा देना पड़ेगा। वे यह काम आनंद से करें, न कि ठंडी सांस लेकर। वार्निंग है, प्रभु के दास का रिस्पेक्ट करो, उनके अधीन रहो, क्योंकि वो आपके लिए जागते हैं। वो ऐसे जीते हैं कि उनको आपका लेखा देना है प्रभु के आगे। वो आपके लिए रिस्पॉन्सिबल है, वो आपके लिए उपवास करते हैं, वो आपके लिए प्रार्थना करते हैं। आप चैन से सो जाते हैं, वो रात को जाकर आपके लिए दुआ करते हैं। और इसलिए क्या करो, प्रभु का वचन कहता है उनका रिस्पेक्ट करो, वे ताकि क्या हो, वे यह काम आनंद से करें, न कि ठंडी सांस लेकर।
ठंडी सांस लेकर मतलब करना पड़ रहा है इसके लिए। फोन कराए चलो कर लेता हूं दुआ, आए तो चलो हाथ रख लेता हूं। ठंडी सांस से अभिषेक रिलीज नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि आपने उनको ऑफेंड कर लिया, आपने उनका इंसल्ट किया, आपने उनको सम्मान नहीं दिया, और इसलिए वो ठंडी सांस से आपके लिए दुआ करते, ठंडी सांस से आपको गाइड करते, और वो ठंडी सांस से किया गया काम आपके जीवन में परिणाम नहीं लाएगा। आगे पढ़िए कि ठंडी सांस लेकर, क्योंकि इस दशा में तुम्हें कुछ लाभ नहीं है। पता चल रहा है ना, वो ही दास कहीं और उनके द्वारा प्रभु अद्भुत काम करते हैं, लेकिन आपके जीवन में क्यों काम नहीं हो रहे हैं? ज्यादा फैमिलियर होना नुकसान करता है। कि जब हम ज्यादा फैमिलियर हो जाते हैं, हम रिस्पेक्ट करना छोड़ देते हैं। जैसे ये मूवमेंट शुरू हुई, मैंने मीडिया के एक्टिव ग्रुप से बाहर निकल गया बिना कोई रीजन के, क्योंकि पवित्र आत्मा ने मुझे सिखाया। छोटी छोटी ऐसी डिस्कस होती रहती, हो सकते कहीं पर वे मुझसे नाखुश भी हो सकते हैं, वो बहुत रिस्पेक्ट करते हैं, कभी आज दिन तक ऐसा नहीं हुआ उन्होंने उन्होंने कहा और ना किया हो, लेकिन मैं केयरफुल रहना चाहता हूं, ऐसा ना हो वो पूरा गांव आशीष पाए लेकिन करीब के लोग ही आशीष पाए बगैर रह, रह जाए। पूरा गांव उस अभिषेक के द्वारा प्रभु की आशीषों के वारिस हो, लेकिन ऐसा ना हो जो दिन रात मेहनत करते वो ही रह जाए। मैंने तुरंत थोड़ा डिस्टेंस कर लिया, मिलते जुलते, लेकिन ऐसी बातों को मैंने टालना शुरू किया। कहीं पर वे व्यक्ति को देखकर उसके ऊपर जो अभिषेक है उसका लाभ लेना चुक ना जाए। समझ रहे हो ना प्यारो? मुझे और आपको अभिषेक दास दासियों का रिस्पेक्ट करना है। हमें रिस्पेक्ट नहीं चाहिए, लेकिन ये प्रभु का नियम है। जहां उन अभिषेक दासों को आप ऑफेंड करोगे, वचन कहता है न कि ठंडी सांस लेकर, वो ठंडी सांस लेकर दुआ करेंगे, फायर से दुआ नहीं कर पाएंगे। क्यों? आपको देख करके उनकी फायर चली जाती है, क्योंकि आपने उन्हें फायर किया है बार बार, आपने उनका जी जलाया है बार बार, आपने उनको ऑफेंड किया, उनका इंसल्ट किया है। और याद रखिए, पास्टर और उनके वाइफ एक देह है। वाइफ को भी आप ऑफेंड करते हो, दोनों एक साथ ऑफेंड होंगे। आप रिस्पेक्ट करिए दोनों की, और इसलिए ताकि वे ठंडी सांस से दुआ ना करें। क्यों? अगर वे ठंडी सांस से दुआ करेंगे तुम्हें कुछ फायदा नहीं होगा, तुम्हें कुछ फायदा नहीं होगा। प्यारो, हमें ये बात को सीखना है। यीशु मसीह खुद उनके ही गांव में काम नहीं कर पाए, क्योंकि उनके गांव के लोगों ने उन्हें कैजुअली लिया, आम मान लिया, उनके उनको रिस्पेक्ट नहीं किया।
ओके, पहला रा-, सॉरी, दूस-, दूसरा राजा चौथा अध्याय, दूसरा राजा चौथा अध्याय और आठवीं आयत। दूसरा राजा चौथा अध्याय और आठवीं आयत। एक दिन की बात है, एलीसा सुनेम को गया, जहां वह एक कुलीन स्त्री थी, और उसने उसे रोटी खाने के लिए विनती की, विवश किया। अतः जब जब वह उससे जाता, उधर से जाता, तब तब वह वहां रोटी खाने को उतरता था। ध्यान से सुनिए प्यारो, यहां पर हो ना आप, यहां पर एलीसा के विषय में बात करी गई है जो प्रभु का अभिषेक दास था, और यहां एक स्त्री है जो उसका रिस्पेक्ट करती है, उसका आदर करती है। वो देखती है बेचारा भूखा जाता है यहां से, मैं उसके लिए खाना बनाऊंगी, उसकी भूख को मैं तृप्त करूंगी। और क्योंकि ये सुनेम वासी स्त्री ने प्रभु के दास का रिस्पेक्ट किया, वो धनी थी, उसने प्रभु के दास के लिए सब कुछ व्यवस्था करी, उससे जो भी हो पड़ता था, उसने वो एलीसा का रिस्पेक्ट नहीं किया, उसने उस अभिषेक का रिस्पेक्ट किया जो एलीसा के ऊपर था। और उसके कारण क्या हुआ, आगे घर जाकर पढ़ना, एक दिन यही सुनेम वासी जो स्त्री थी उसका बेटा मर गया, और एलीसा को जब पता चला, उसने वहां जाकर वो उस मरे हुए लड़के के लिए दुआ करी, और वो बच्चा जो मरा हुआ था वो मृत्यु से जी उठा। हालेलुया। रिस्पेक्ट अभिषेक दासों के, उनके ऊपर जो अभिषेक है उसकी, उसके जीवन में बड़ा मिरेकल लाए। ध्यान से सुनिए, यही एलीसा को कुछ छोटे बच्चों ने ऑफेंड कर दिया क्योंकि उसके बाल नहीं थे, तो वो जो छोटे बच्चे थे वो उससे चिढ़ाने लगे। और क्या हुआ, दूसरा राजा दूसरा अध्याय और चौबीसवीं आयत, दूसरा राजा दूसरा अध्याय और चौबीसवीं आयत। तब उसने पीछे की ओर फिरकर उन पर दृष्टि की और यहोवा के नाम से उनको शाप दिया। तब जंगल में से दो रिछनियों ने निकलकर उनमें से बयालीस लड़के को फाड़ डाले। सुना आपने?
ये एलिसा जा रहा था क्योंकि उसके बाल नहीं थे, कुछ बच्चे उसके पीछे पड़े, उसको चिढ़ाने लगे और वही समय ये एलिसा उस उनकी ओर देखकर यहोवा के नाम से उनको श्राप देता है और जंगल से दो रिछनियों ने आकर ये एलिसा के प्रभु के दास के कहने पर तुरंत उसके ऊपर जो अभिषेक था वो एक्टिवेट हो गया और वो बयालीस लड़कों को फाड़ डाला दो रिछनियों ने आकर। ध्यान से सुनिए, एलिसा एक व्यक्ति के लिए आशीष का कारण बना, उसका मरा हुआ बेटा उसको वापिस मिला और वही एलिसा को जब ऑफेंड किया गया, उस एलिसा ने जब श्राप दिया, उसके ऊपर जो अभिषेक था वो एक्टिवेट हो गया और बयालीस लड़के मारे गए। एक और एक लड़का मरा हुआ जिलाया जाता है वही अभिषेक के द्वारा, और दूसरी ओर बयालीस लड़के मारे जाते वही अभिषेक व्यक्ति के द्वारा। फर्क इतना था, एक ने उसका सम्मान किया, एक ने उनको ऑफेंड कर दिया, एक ने उनको उन, उनका इंसल्ट किया, अपमान किया। आपके प्रभु, आपको जो प्रभु ने दास दिए उनके ऊपर जो अभिषेक है वो आपकी फेवर में भी काम कर सकता है, आपके खिलाफ भी काम कर सकता है। और इसलिए हम अभिषेक की वैल्यू समझते हैं और वो क्या कर सकता है, वो कितना धारदार है और वो कितना पावरफुल है हम जानते हैं। इसलिए कभी भी हम ऑफेंड नहीं होते और कोई भी हमें ऑफेंड करे, कोई भी हमारे खिलाफ जाए, हम कभी भी श्राप नहीं देते, चाहे कितना भी जाए, चाहे कितना भी हमें दुखी करे, क्योंकि हम जानते हैं ये अभिषेक क्या कर सकता है। ध्यान से सुनिए, एक प्रभु के दास ने उत्तरायण का दिन था, हमें बुलाया और ऐसा कहकर बुलाया कि आपसे मैं कुछ अल्फा कोर्स के रिलेटेड बात करना चाहता हूं। और उन्होंने बुलाकर वो कोर्स के रिलेटेड बात नहीं करनी थी, उन्हें हमें डांटना था। वो तय करके आए थे, आज इनको बुलाओ, बराबर का डांटो, ये क्या कर रहे हो, यहाँ वहाँ जा रहे हो, क्या सिखा रहे हो। और हम वहाँ गए खुश खुशी से कि यहाँ ये व्यक्ति भूखा है और उनके चर्च के लिए हम ब्लेसिंग का कारण बनेंगे। और हम लैपटॉप वैपटॉप, उत्तरायण का दिन था, कौन जाएगा। हम वहाँ पर गए, मैं और शायद रिकिन भाई मेरे साथ थे, हम दो तीन व्यक्ति वहाँ पर गए, सब लैपटॉप पर उनको समझाया और उन्होंने कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाया और थोड़ी समय में, थोड़ी मोमेंट में उन-, उन्होंने अपना ओरिजिनल रूप दिखाया।
उन्होंने तुरंत हमें डांटना शुरू किया, कुछ इश्यूज क्रिएट करे और इतना डांटा, हम एकदम मौन रहे। रिकिन भाई गवाह है, हम वहां से घर से बाहर निकले तब तक वे डांट रहे थे। हम जानते हैं कि जो अभिषेक है उसका हमें मिसयूज नहीं करना है, इसलिए हमने मौन ही रह-, रहना पसंद किया। अब और मौन रहकर वहां पर फिर से टेरेस पर आ गए। प्रभु के दास को बताया कि ऐसा ऐसा हुआ। उन्होंने उनसे बात भी करी और पूरी बात को हमने भुला दिया। और थोड़े ही समय के अंदर, एक दो महीनों के अंदर, उन्होंने रोते हुए प्रभु के दास को कॉल किया, प्लीज़ आप मेरे लिए मेरे गांव दुआ के लिए आए। क्यों? पूरे शरीर में ट्यूमर, पूरे शरीर में गांठ है, एक एक वेन में गांठ है, कहाँ जाए क्या करे कुछ पता नहीं। डॉक्टर्स बोल रहे कौन सी ट्रीटमेंट करे, आपके शरीर में इतनी सारी ट्यूमर है, हम नहीं पता कर पा रहे कहां से ट्रीटमेंट करे कहां ना करे। लिटरली उन्होंने रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए फोन किया, प्लीज दुआ के लिए आए, मेरे लिए दुआ करें। जब उनका फोन आया, मैं यहीं पर चर्च में था, मैं घुटनों के बल गिरा। मैं इतना खुश हूं, उससे पहले प्रभु ने प्रभु की आत्मा ने मुझे अलर्ट कर दिया, मुझे खुश नहीं होना है क्योंकि वो भी प्रभु का दास है। हमने दुआ करी, वहां पर भी जाकर उनके लिए दुआ करी, प्रभु की दया से वो चंगे हो गए। हालेलुया। हमने एक शब्द नहीं बोला, ना ही उनके लिए कुछ गलत मांगा था, लेकिन ये प्रभु की मेथड है, ये प्रभु की रीत है। जो अभिषेक प्रभु के दासों पर है, किसी के लिए वो फायदा भी करवा सकता है, और अगर किसी ने उसे ऑफेंड किया, उसका इंसल्ट किया, तो वो उनके खिलाफ भी काम कर सकता है। इसीलिए हम बहुत केयरफुल है, कहीं पर किसी भी व्यक्ति, चाहे कितना भी हमारा बिगाड़ दे, इवन हमारे सोसाइटी के लोग, कभी भी हम उनके खिलाफ ऐसा कुछ नहीं बोलते या तो बोलने से बचते हैं, क्योंकि हम जानते हैं यह अभिषेक कितना धारदार और कितना पावरफुल है। व्यक्ति नहीं, मैं मेरी हमारी बात नहीं कर रहा, हम आम है, लेकिन जिसने हमें सेवकाई के लिए बुलाया, जब सेवकाई में लेते हैं प्रभु, तब वो अभिषेक देते वो जो सेवा के लिए जरूरी है, और वो अभिषेक को हम जानते वो क्या-क्या कर सकता है। और इसीलिए हम आपको चेतावनी देना चाहते हैं प्यारो, अगर आप अभिषेक के सफर में आगे बढ़ना चाहते हो, दाऊद के समान अभिषेक दा-, दासों का रिस्पेक्ट करना सीखो। अगर उनसे आपकी अनबन है, दूर रहो। कुछ भी एलफेल जो भी मन में आया बोलो नहीं, वो कहते वो सुनो। अगर आप करोगे तो आप आशीषित होगे, अगर नहीं करते, वही अभिषेक जो दूसरों के लिए, पूरे गांव के लिए आशीष का कारण बनता है, छुटकारा लाता है, चंगाया लाता है, आपका सिर का दर्द भी नहीं दूर होगा, क्योंकि उस अभिषेक की आपने रिस्पेक्ट नहीं करी। और एचओपी में अभी चार पास्टर है, पास्टर क्रिस्टोफर साहब वहाँ बेंगलोर में, लेकिन अभी प्रेजेंट चार पास्टर है। ये एचओपी के लिए ब्लेसिंग भी है और उतनी ही आपके लिए जिम्मेदारी भी है। हमेशा ये टेम्पटेशन होगा, किसी एक के पक्ष में हो जाओ, बाकी के पास्टर्स को अवॉइड करो, उनके खिलाफ कुछ भी बोल दूं, कर दूं, चलेगा। एक खुश हो जाए, एक, एक को संभाल लूं, क्रिस्टोफर खुश है, चलेगा। याद रखें, प्रभु ने आपकी ब्लेसिंग्स के लिए, ब्लेसिंग के लिए चार पास्टर को इस्तेमाल किया है, चारों को आपको रिस्पेक्ट करना है। मैं ऐसा नहीं कर, कह, कहना चाहता हर एक के साथ आपके घनिष्ठ करीबी संबंध होने चाहिए। हाँ, एक कोई आपका, आपको अच्छी बनती है, अच्छी बात है, आप उनसे करीबी रिश्ता रखिए, लेकिन दूसरों की भी इज्जत करिए, दूसरों की भी रिस्पेक्ट करिए। प्रभु ने चार पास्टर को आपके ब्लेसिंग के लिए रखा है, चार अभिषेक को आपको रिस्पेक्ट करना है। अगर एक भी आपने ऑफेंड किया, वो अभिषेक आपके खिलाफ काम करेगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। प्यारो, हमें प्रभु के अभिषेक दासों का सम्मान करना है। हाथ उठाए और कहिए, प्रभु मैं आपके अभिषेक दासों का सम्मान करूंगा, उनके खिलाफ नहीं जाऊंगा। जैसे दाऊद ने, साउल ने उसको मारना चाहा, लेकिन फिर भी उसका सम्मान किया, क्योंकि वो अभिषेक, अभिषिक्त व्यक्ति था। प्रभु मैं प्रार्थना करता हूं, किसी भी सिचुएशन में मैं आपके अभिषेक दास दासियों के खिलाफ ना जाऊं, उनका अपमान न करो, उन्हें ऑफेंड न करो प्रभु, उनको दुखी न करो प्रभु। अगर मैंने किया है प्रभु मुझे क्षमा करे। मुंह खोल कर कहे, अगर प्रभु मैंने कहीं पर किसी भी तेरे दास को दुखी किया है प्रभु तू मुझे क्षमा कर, प्रभु तू मुझे माफ कर। उनका कहा नहीं करा, उन्होंने जो कहा वो नहीं सुना प्रभु, उनके खिलाफ गया प्रभु, उनके पीठ पीछे बात करी, कहीं और जाकर मैंने बात करी, प्रभु तू मुझे क्षमा कर, प्रभु तू मुझे माफ कर। आमीन, हालेलुया। एलीशा का एक चेला था गेहजी। आप, आप सीख रहे हो ना, आपको लगे कि भाई थक गए तो बोल देना, है ना। आप बोलोगे हम कैसे बोल सकेंगे, बोलेंगे तो डांट पड़ेगी। नहीं, हम आपके चेहरे से पहचान जाएंगे, है ना, फिक्र नहीं करना। एलीशा का एक चेला था गेहजी, और ये गेहजी बहुत स्मार्ट था। जब ये सुनेमवासी स्त्री दुखी थी क्योंकि उसको बच्चा नहीं था, एलीशा उसे पूछता है मैं तेरे लिए क्या करूं। लेकिन गेहजी को पता था कि इसको बच्चा नहीं इसलिए दुखी है। पूरे गांव की खबर रखता था गेहजी।
और वो अपने गुरु को, एलिसा को बताता है कि सब बच्चा नहीं है। और एलिसा प्रार्थना करता है, सुनेमवासी स्त्री को बच्चे की आशीष प्रभु देता है। बहुत स्मार्ट, बहुत ही एक्टिव ये गेजी, आपको पता है, वो एलिसा के साथ साथ रहा, इतने अभिषेक दास के साथ, लेकिन उसने अभिषेक नहीं पाया। अभिषेक दास के साथ रहा, लेकिन उसने अभिषेक नहीं पाया, क्योंकि उसका हृदय साफ नहीं था। उसके, उसके गुरु से या तो उसके नबी से, जिसके अधीन प्रभु ने उसको रखा था, उसकी उसने नहीं सुने। देखिए, सब आयत मैं आपको नहीं पढ़वा सकता, समय इतना नहीं है। दूसरा राजा चार और चौदह में आप घर जाकर वो पूरी बात पढ़ सकते हो। दूसरा राजा आठवां अध्याय, सॉरी, दूसरा राजा आठवां अध्याय। ओके, अभी यहां देखिए, मैं आपको पूरी बात बता देता हूं समय बचाने के लिए। गेजी प्रभु के अभिषेक दास एलिसा के साथ रहा इतना लंबा समय, लेकिन वो अभिषेक को नहीं पाया, उल्टा उसने शिक्षा पाई। क्या शिक्षा पाई अभी मैं आपको बताऊंगा। क्यों? क्योंकि उसने प्रभु के दास, अभिषेक दास एलिशा की बातों को नहीं सुना। एलिसा के पास नामान करके कोढ़ी आया था, वो बहुत ही बड़ा था, बड़ा इंसान था, धनी था, और उसका कोढ़ प्रभु ठीक कर देता है एलिसा के द्वारा। और जब वो जाता था, वो नामान एलिसा को कहता है, मैं तेरे लिए क्या करूं, मैं तुझे भेंट सौगात देना चाहता हूं। एलिसा मना कर देता है, उसे दुनिया की धन दौलत की पड़ी नहीं थी, वो उसे विदा करता है। लेकिन ये गेजी वो नामान के पीछे पीछे जाता है, अपने गुरु एलिसा को बताए बगैर, प्रभु के दास एलिसा को बताए बगैर। और वो नामान के पास जाकर झूठ कहता है कि एलिसा ने बोला है तू जो देना चाहता था उसमें से कुछ चीजें मुझे दे दे। और वो नामान जो भी भेंट सौगात देना चाहता था वो गेजी को देता है और वो छिपा लेता है, एलिसा को नहीं बताता। प्रभु दे-, प्रभु के दास से छिपाया, वहां गया, धन दौलत ले ली और वापिस जैसा कुछ नहीं हुआ है वैसे एलिसा के आगे खड़ा रह जाता है। और जैसे ही आता है एलिसा उसके कान पकड़ता है, कहता है तू कहां होकर आया?
एलिसा से कुछ बात नहीं छुपी थी। और वो गेजी जिसने प्रभु के दास का सम्मान नहीं किया, उसका हृदय साफ नहीं था, कुछ चीजें छिप कर चुरा कर ले आया प्रभु के दास की नजरों से। प्रभु के दास एलीसा ने कहा, उस नामान का कोढ़ तुझे और तेरे संतानों पर लगे, और वो ही दिन उसके ऊपर कोढ़ रोग उतर आया, वो और उसकी पीढ़ी कोढ़ी रहे। अभिषेक दास के साथ साथ चलने वाला व्यक्ति इतना करीब से रहा उस, होगा उसके साथ, दूसरों को यह अवसर नहीं मिलता होगा, क्योंकि एलीसा इतना अभिषेक दास है, इतने बड़े-बड़े काम प्रभु एलीसा से कर रहा है, उसके साथ रहने के बावजूद आशीष नहीं पाई, उसके साथ रहने के बावजूद शिक्षा पाई। आपके हाथ में है प्रभु के अभिषेक दासों के साथ रहकर आशीष पाना, या दिल में पाप रखकर, झूठ बोलकर, उल्लू बनाकर, उनको ऑफेंड करके, उनके खिलाफ जाकर आशीष के बदले दुख जीवन में लाना। एलिसा के साथ रहने के बावजूद गेजी ने आशीष नहीं पाई, जबकि एलिसा ने, आपको पता है कैसे अभिषेक पाया था? वो एलिया के पीछे पीछे चल, चलने वाला, और बाइबल में लिखा है वो दूसरा राजा तीसरा अध्याय और ग्यारहवीं आयत, आइए हम पढ़े दूसरा राजा तीसरा अध्याय और ग्यारहवीं आयत। दूसरा राजा तीसरा अध्याय, यहां पर क्या लिखा है? परंतु यहोशाफाट ने कहा, क्या यहां यहोवा का कोई नबी नहीं है जिसके द्वारा हम यहोवा से पूछे? इज़राइल के राजा ने किसी कर्मचारी ने उत्तर देकर कहा, हाँ। ध्यान से सुनिए, साफात का पुत्र एलीसा जो एलिया के हाथों को धुलाया करता था। क्या करता था एलीसा? सर्व करता था, सेवा करता था एलिया की। और आप पूरा वाक्य पढ़ना, वो एलिया के पीछे पीछे चला, अंतिम सांस तक उसने एलिया को सर्व किया। यहां पर क्या लिखा है? हाथ धुलाया करता था, उसके हाथ पैर धुलाने वाला था एलिसा, लेकिन उसने एलिया का हाथ नहीं छोड़ा, साथ नहीं छोड़ा। कई बार इवन एलिया ने कहा तू चला जा, लेकिन एलिसा उसके पीछे पीछे चलता गया। वो जो कहता था करता गया, उसकी रिस्पेक्ट करे, उसकी सेवा करे, हाथ धुलाए। हम ये नहीं कहते ये सब करो, सिर्फ जरूरी है हृदय से रिस्पेक्ट करो। लेकिन ये हम बताते वचन से ताकि हमें पता चले ये बिब्लिकल सिद्धांत है जो हमें सीखने अभिषेक को पाने के लिए और उसमें बढ़ने के लिए। आमीन।
एलिसा सर्व करता गया एलिय्याह को। बार बार एलिय्याह ने बताया तू छोड़ दे, लेकिन पीछे चलता रहा, उसका कहा करता गया। और आपको पता है ए-, एलिसा ने एलिय्याह का डबल अनॉइंटिंग पाया, डबल अभिषेक पाया। हालेलुया। दुगना दुगना यूँ ही नहीं उतरता है, हमें कुछ करना भी है। आमीन। एलिसा ने डबल अनॉइंटिंग कैसे पाई? हम नहीं चाहते जितना अभिषेक आपने पाया वहीं पर आप रुके रहो, क्योंकि जितना अभिषेक में आप बढ़ते जाओगे उतना ही बंधन टूटते जाएँगे। हमें और अभिषेक की जरूरत है। अभी भी काफी बड़े काम होने हमारे जीवन में बाकी है और हम नहीं चाहते ये ऐसी बातें हमें अभिषेक में बढ़ने से रोके, हमें और अभिषेक पाने से रोके। एलिसा दुगना अभिषेक पाया क्योंकि उसने प्रभु के अभिषेक दास को रिस्पेक्ट किया, उसे सर्व किया, उसकी सेवा करी, उसका कहा माना, कभी उसके खिलाफ नहीं गया, कभी उसे ऑफेंड नहीं किया। और जब वो ये करता रहा, करता रहा, करता रहा, एक समय आया प्रभु ने उससे डबल अनॉइंटिंग से अभिषेक कर दिया। हालेलुया। और अभिषेक हमें पाना है, लेकिन ये सब बातें हमें करनी होगी नेक्स्ट लेवल ऑफ अनॉइंटिंग में जाने के लिए, दु-, दुगना अभिषेक पाने के लिए। अगर ये बातें नहीं है और जो अभिषेक प्रभु आपके जीवन में उंडेलना चाहता है वो नहीं पा पाओगे। हालेलुया। हाथों को उठाकर कहे प्रभु मुझे तेरे दास दासियों का रिस्पेक्ट करना है। आमीन। प्रभु के एक दास के वहाँ एक बहन दुआ के लिए गए और बहुत बड़े प्रभु के दास से वहाँ उन्होंने दुआ करी और फिर बाहर आए और वो ही प्रभु के दास का एक स्पिरिचुअल सन उनको मिला बाहर। और जब वे स्पिरिचुअल सन से मिले, वो बहन ने बोला मेरी बेटी के लिए दुआ करो। वो भाई ने, प्रभु के दास ने बोला मेरे फादर से, स्पिरिचुअल फादर से आप दुआ करके आए, अब मैं क्या कर सकता हूं? उन्होंने बोला मेरी बेटी पढ़ने में कमजोर है, प्लीज आप दुआ करो। वो जब दुआ करने जा रहे थे प्रभु ने उनको रोका और उन्होंने क्या बोला पता है? वो स्पिरिचुअल सन, आत्मिक बेटा, देखिए उनका पिता के लिए सम्मान, आत्मिक पिता के लिए सम्मान। वो कहता है अगर मेरे पिता से आप कुछ पा नहीं सके तो आप मुझसे भी कुछ नहीं पाओगे। अगर मेरे पिता की दुआ से आप विश्वास नहीं कर पाए और रिसीव नहीं कर पाए आशीष को, मेरी तो बात ही छोड़ दो। हालेलुया।
प्रभु के दास दासियों की दुआ सलाह उसके खिलाफ मत जाए, उसको कट मत करें। किसी भी व्यक्ति दुष्ट आत्मा से पीड़ित है, प्रभु के दास से दुआ करी, छोड़ दिया, छोड़ दो, उसके पीछे मत पड़ो, क्योंकि वो विश्वास से चल रहे होते, आपको पता भी नहीं होगा उन्होंने क्या फेथ रखा है और क्यों छोड़ दिया है। आपको लगे इसमें तो अभी भी दुष्ट आत्मा है। प्रभु के दास से जो फेथ से छोड़ा है वो फायर उनके ऊपर, वो घर में जाएंगे तब भी बनी रहेगी, वो नौकरी पर जाएंगे तब भी बनी रहेगी, क्योंकि वो फेथ से अभिषेक को रिलीज किया गया होता है। कुछ बहनों ने गवाही दी कि उनके परिवार, और बहनों के, बहनों की बात नहीं करा, वो दुआ करवा के घर गए, उनके परिवार ने आधी रात को फोन किया, पता नहीं चल रहा इसे क्या हो रहा है, रो रो कर रही है, और जब भी दुआ में बैठती है वो रोती है, दुआ करती है, रोती है, दुआ करती है। हमने बोला प्रभु की फायर अभी भी बनी हुई है, फिक्र मत करो। हालेलुया। एक बार प्रभु के दास ने दुआ करके उसके विश्वास के द्वारा जब अनॉइंटिंग रिलीज कर दिया, उसकी बात को कट मत करे, उसकी सलाह के खिलाफ मत जाइए, उसकी बातों के ऊपर अविश्वास मत करें। यहां एक स्पिरिचुअल सन कह रहा है, अगर मेरे फादर से आप नहीं पा पाए तो मुझसे आप क्या पा पाओगे। हालेलुया। हमें अभिषेक प्रभु के दास दासियों को रिस्पेक्ट करना है। आमीन। एक बार अंकुर नरूला साहब शेयर कर रहे थे उनका एक्सपीरियंस, वो जो अपने स्पिरिचुअल फादर उनके पास गए थे और कुछ चीजें उन्होंने बोली कि मुझे भी अभिषेक करके दो ताकि मैं भी उसे इस्तेमाल करूं, और उनके स्पिरिचुअल फादर ने कुछ, अ, रुमाल वगैरह अभिषेक करके उनको दिया होगा, और वे चीजों को लेकर उन्होंने लोगों के लिए दुआ करी, और, अ, जो आशा वे रखते थे कि अद्भुत काम होंगे वो नहीं हो पाए, इतने काम नहीं हो पाए जो उनके स्पिरिचुअल फादर के द्वारा होते थे। और उन्होंने अपने स्पिरिचुअल फादर से फोन किया कि, अ, फादर मैं वहां जो काम देखकर आया यहां नहीं हुए, क्यों ऐसा? और उनके स्पिरिचुअल फादर ने बोला आपके वीडियोस मुझे भेजो, और उन्होंने अपने वीडियोस भेजे। और जब उन्होंने वीडियोस देखे, उनके स्पिरिचुअल फादर ने उनको बोला जब मैंने दुआ करके ये चीजें भेजी थी फिर आपको दुआ नहीं करनी थी, आपको सिर्फ वो अनॉइंटिंग चीजें लोगों को देनी थी, उनके ऊपर रखनी थी। ये रीजन है क्योंकि अभिषेक को आपने विश्वास नहीं किया, आपने भी दुआ करी, और इसलिए ये चीजें जो यहां काम करती है वो अभिषेक यहां काम नहीं कर पाया। हालेलुया। प्यारो, कई बार हम जाने अनजाने में प्रभु के दासों की बातों के खिलाफ जाते, उसे कट करते हैं, अब अविश्वास करते हैं, उनकी दुआ के खिलाफ जाते हैं, उनकी सलाह के खिलाफ जाते हैं। और ये बातें हमें नहीं करनी प्यारो, ये बातें अभिषेक को ऑफेंड करना है प्यारो।
आखिरी कुछ बातें मैं बताऊंगा, फिर दूसरी बात जो हम सिखाना चाहते हैं फिर कभी हम सीखेंगे। कई लोग हमने देखा है ऐसी जगह पर जाते हैं, इवन धूल वहां की मिट्टी लाते हैं और वो धूल काम करती है। क्यों? क्योंकि उनके अंदर वो अभिषेक जगह के लिए रिस्पेक्ट होती है। लेकिन कभी-कभार हम आते हैं वैसे ही जाते हैं कि हम उस जगह के लिए, वहां पर होने वाली दुआओं के लिए, वहां पर होने वाले काउंसलिंग के लिए रिस्पेक्ट नहीं करते। क्लियर करूंगा, फिक्र मत करो। कुछ लोग यूं करके देख रहे हैं। एक बहन फ्राइडे मीटिंग में दुआ के लिए आए, हम खड़े थे और थोड़े लोग गए, बाद में दुआ के लिए आए और काफ़ी कुछ बातें करी। फिर यहाँ वहाँ देख रहे थे। मैंने बोला ये क्या देख रहे हैं? फिर बोले मेरी ये सहेली है ना, वो वहाँ प्रभु के दास के साथ बात करवा रही थी, मुझे उसके साथ एक ही रिक्शा में जाना था। मैंने सोचा क्या करूँ, तो मैं आपके, आपके पास आ गई दुआ करवाने के लिए। उनकी सहेली वहां से छूट नहीं रही और दोनों को एक साथ रिक्शा में जा रहा है, इसलिए टाइम पास करने के लिए दुआ के लिए आ रहे हैं। ये हमारी रिस्पेक्ट है, ये हमारी रिस्पेक्ट है प्रभु के दासों और दुआ की। हमने बोला नहीं होगा काम, सिंपल ठंडे जैसे बोला ठंडी सांस से वैसे दुआ करके भेज दिया। अंदर में श्योर था कुछ नहीं होने वाला कि वो रिस्पेक्ट नहीं करते। टाइम पास के लिए उनकी सहेली वहां से छूट नहीं रही, इसलिए टाइम पास के लिए हमारे पास आकर खड़े। अरे पांच मिनट बैठने दो दासों को, आप कुर्सी में बैठते हो चार चार घंटे खड़े रहते हैं, कोई बात नहीं, दुआ नहीं करवाओगे, लेकिन एटलीस्ट इंसल्ट मत करो। और इसीलिए प्रभु के दासों अभिषेक होने के बावजूद हमारे जीवनों में काम नहीं होते, क्योंकि ये हमारी रिस्पेक्ट है। कुछ लोग इसलिए दुआ के लिए बैठते क्योंकि उनकी बस का टाइम नहीं हुआ होता है, देखते रहते अभी तो आधा घंटा बाकी है, चलो क्या करूं, पास्टर अमित भाई फ्री बैठे देख लेते, चलो बैठकर कुछ बातें पूछ लूंगी दो चार। कुछ नहीं होने वाला, क्योंकि आपके अंदर रिस्पेक्ट नहीं है, आपके अंदर सम्मान नहीं है। आप वो दुआ भूख से वो दुआ नहीं करवा रहे हो, और ऐसी दुआ काम नहीं करेगी। ऐसी संगति जिसकी आप रिस्पेक्ट नहीं करते, वो संगति में जाना भी व्यर्थ हो जाता है, क्योंकि आप वो जगह का, वो संगति का, वो प्रभु के दासों का, उनकी सलाह का, वो अभिषेक का रिस्पेक्ट नहीं करते।
प्यारो, हमें अभिषेक दासों का, उनकी सलाह का, उनके ऊपर जो अभिषेक है उसका रिस्पेक्ट करना है। प्यारो, मैं ऐसा नहीं बोलता कि सब प्रभु के दासों के साथ आपके घनिष्ठ करीबी रिश्ते होने चाहिए। हाँ, कोई एक दास आपके लिए ज्यादा दुआ करता है, आपके अच्छे रिश्ते, आप जरूर उसके साथ आपके करीबी रिश्ते जरूर बनाए रखें, लेकिन बाकी के दासों को ऑफेंड मत करिए। प्रभु ने आपको जितने भी दास दिए उनको देखिए मत, उनके ऊपर जो अभिषेक है उसको देखिए, उसका रिस्पेक्ट करें। ऐसा ना हो पूरा गांव आशीष पाए उनके ऊपर के रि-, अभिषेक के द्वारा, आपकी छोटी-छोटी तकलीफें भी दूर ना हो। आए हमारे, हमारे स्थान पर खड़े हो जाए प्यारो। सुन रहे हो ना आप? अब हम आखिरी दुआ में जाना चाहते हैं। ये ब्लॉक जो अभिषेक में और बढ़ने से रोक रहा था, वो ब्लॉक को प्रभु दूर करना चाहता है। आमीन। आपको भी नहीं पता होगा कब कैसे आपने प्रभु के दासों के खिलाफ जाकर उनको ऑफेंड करा होगा, और वो चीज आपको और अभिषेक पाने से रोक के रखेगी, और वो ब्लॉक आज प्रभु दूर करना चाहते हैं। प्रभु आपको याद दिलाएंगे, अभी पवित्र आत्मा आपकी सहाय करेंगे। सालों पहले भी कहीं पर प्रभु के किसी दास को आपने ऑफेंड करा होगा, प्रभु का आत्मा आपको बताएगा, उनके वि-, विरुद्ध कुछ बोले होंगे, उनके खिलाफ कुछ बोले होंगे, प्रभु का आत्मा आपको ब-, बताएगा। और आप अगर पश्चाताप करोगे, आप नए अभिषेक के लेवल में प्रभु आपको दे-, ले जाएगा। दाऊद के जीवन से हमने सीखा, उसने प्रभु के अभिषेक दासों का सम्मान किया। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। हमें प्रभु के अभिषेक दासों का सम्मान करना है। लूक सात एक से दस घर जाकर पढ़ना। एक सेंचुरियन था, एक सरदार था, और प्रभु यीशु उसके वहां जा रहे थे। और प्रभु जब वहां जा रहे थे, उसका दास जो बीमार था, मरने पर था, उसने कुछ लोगों को भेजा कि प्रभु यीशु को ले आ ताकि मेरा दास चंगा हो जाए। और प्रभु यीशु अभी रास्ते में थे, ध्यान से सुनिए, यहां वहां मत देखना। वो दूसरे अपने आदमियों को भेजता है प्रभु से कहने के लिए, प्रभु यीशु आप मेरे घर मत आओ, कुछ जरूर नहीं है मेरे घर आने की। और वो प्रभु यीशु से कहता है, वो सरदार, कि प्रभु आप सिर्फ शब्द बोलो और मेरा दास यहां चंगा हो जाएगा। और उसके साथ एक चीज वो कहता है, वो ये फेथ इसलिए रख पाया, वो कहता है मैं भी अधिकारी हूं, और अथॉरिटी को मैं रिस्पेक्ट करना जानता हूं और अथॉरिटी क्या है वो मैं समझ, समझता हूं, क्योंकि मैं खुद अधिकारी हूं। वो कहता है मैं किसी को कहता हूं बैठ तो वो बैठ जाता है, मैं किसी को कहता हूं जा तो वो जाता है। मैं अधिकारी हूं इसलिए मैं जानता हूं अधिकार क्या होते हैं, और मैं यीशु आपके पास जो अधिकार है उसकी रिस्पेक्ट करता हूं। और वो रिस्पेक्ट ये है, आप सिर्फ शब्द बोलोगे, आपके अंदर वो अधिकार है यीशु मेरे दास को चंगा करने का। वो अधिकारी था और वो जानता था जब अधिकार से कुछ बोला जाता है तो वो होता है। किसी को कहता है बैठ तो कोई बैठ जाता है, किसी को कहता है जा तो वो जाता है। वो अधिकारी था और इसलिए उसने अधिकार का, यीशु के अधि-, अधिकारों का सम्मान किया। और क्या हुआ पता है? यीशु ने वहीं खड़े रहे, शब्द बोला और शब्द बोलने पर उसका दास जो मरने पर था चंगा हो गया। क्यों? क्योंकि उसने यीशु के अधिकारों को रिस्पेक्ट किया। आप प्रभु के दासों के अधिकारों को, अथॉरिटी को रिस्पेक्ट करना शुरू करिए। वो अधिकार आपके जीवन में ब्लेसिंग लेकर आएंगे, क्योंकि वो अभिषेक हमारा नहीं है, वो परमेश्वर का है। जब आप सम्मान करते हो, आप प्रभु के अभिषेक की सम्मान, अभिषेक को सम्मान करते हो। Hallelujah, hallelujah. एक बहन विदेश से उनके घर को लेकर चिंतित थे, उनका हस्बैंड उनके साथ नहीं है, पूरे समाज से त्यागे हुए, एकली बेचारी अपने दोनों बच्चों के साथ गुजारा कर रही है यूएसए में। वो अपना घर लेना चाहती थी। काफी समय से हम दुआ में थे। वो बोल रही थी ये मेरा ड्रीम है अमेरिका में घर लेना। हमने बोला प्रभु पूरा करेगा। इत-, कई बार तो पांच पांच दस दस बार कॉल कर हम उठाते नहीं। और जब हमें मैसेज आता था, काफी लंबा चौड़ा मैसेज, ये अवरोध है, ये रुकावट है, यहाँ लोन पास नहीं रही, हो रही, वहां लोन पास नहीं हो रही। हम एक छोटा मैसेज करके कहते थे God will make a way, प्रभु रास्ता करेगा। और वो प्रभु का धन्यवाद, उन्होंने अभिषेक से बोले हुए शब्दों, लिखे हुए शब्दों का रिस्पेक्ट किया। ऑफेंड नहीं हुए, मेरा कॉल नहीं उठा रहे, बात नहीं कर रहे, आप तो बहुत बिजी हो गए। आपको समझ में आ रहा है ना? आप नहीं समय देते इसलिए मैं वहां गई, नहीं किया ऐसे, जारी रहे दुआ में। प्रभु का धन्यवाद, यूएसए में प्रभु ने उनको अपने खुद का घर दिया, सेम डे उनको गाड़ी से भी ब्लेस किया। कोई बात ज्यादा नहीं, कोई ज्यादा रिस्पॉन्स नहीं, सिर्फ एक आध दो मैसेज हम कर लेते थे, लेकिन वो अधिकारों, प्रभु के दासों का, प्रभु ने उनको दिए हुए अधिकारों का उन्होंने सम्मान किया, उस, उनको ऑफेंड नहीं किया। आप तो कॉल नहीं उठा रहे, आप तो बहुत बिजी हो गए, आप तो बहुत बड़े हो गए। आप प्रभु के दासों को ऑफेंड मत करिए, खिलाफ मत जाइए, ताकि हमने वो वचन पढ़ा था ना, अगर ऐसा करते वो ठंडे कलेजे से दुआ करेंगे, वो फायर से दुआ नहीं करेंगे, कोई फायदा नहीं होगा।
वो सेंचुरियन ने कहा, प्रभु यीशु मैं तेरे अधिकार का रिस्पेक्ट करता हूं। उसने अधिकार का रिस्पेक्ट करा, यीशु ने वहीं बोलकर शब्द बोले और उसका दास चंगा हो गया। आप जैसा रिस्पेक्ट करोगे वैसा पाओगे। प्रभु के दासों का, प्रभु ने उनको दी हुई अथॉरिटी का, प्रभु ने उनको दिए हुए अधिकारों का, प्रभु ने उनको दिए हुए अभिषेक का आप जैसे रिस्पेक्ट करोगे वैसा अभिषेक आपके जीवन में काम करेगा। The anointing you respect, the anointing you attract. आप जो अभिषेक का सम्मान करते हो वही अभिषेक को आप अपने जीवन में अनुमति देते हो काम करने की। आप अगर सम्मान नहीं करते, आप अभिषेक को आपके जीवन में काम करने से ब्लॉक करते हो। आपके हाथों में वो अभिषेक को आपके जीवन में अनुमति देना काम करने के लिए, या ऑफेंड करके उनके खिलाफ जाकर उससे ब्लॉक करना। आइए हम दुआ में जाए। अगर कहीं पर भी आपको लगता है मैंने प्रभु के अभिषेक दास, दासों के खिलाफ जाकर उनको ऑफेंड किया है, उनका अपमान किया है, कुछ उनके खिलाफ बोली हूं, बोला हूं, कुड़कुड़ाहट की है, प्यारो प्रभु आपको एक नेक्स्ट लेवल ऑफ अनॉइंटिंग में ले जाना चाहता है, लेकिन ये ब्लॉक बन सकता है। आपको ये ब्लॉक दूर करना है। आपको कहना है प्रभु तुम मुझे क्षमा कर, अब हमारी ओर मत देखिए, अब पवित्र आत्मा को आपके जीवन में काम करने दीजिए। पवित्र आत्मा आपको बताएगा प्यारो। सिर्फ यही नहीं, कहीं भी कोई भी दास, आपने टीवी पर कोई दास को कुछ करते हुए देखा, आपने उनकी टीका करी, निंदा करी, आप समझ नहीं पाए, उसका मतलब ये नहीं आप उनको जज करो, आप समझ नहीं पाए उसका मतलब ये नहीं आप उनका न्याय करो। मत बोलिए प्रभु के दास दासियों के खिलाफ प्यारो, मत ऑफेंड करिए प्यारो प्रभु के दास दासियों को, उनकी ओर मत देखिए, वे कैसे भी है, उनके ऊपर जो है वो प्रभु का अभिषेक है। आपको अभिषेक का सम्मान करते सीखना है प्यारो, मुझे अभिषेक का सम्मान करते हुए सीखना है। अगर कहीं पर भी आपको लगता है मैंने अभिषेक को ऑफेंड किया, उनके खिलाफ गया, उनकी बात नहीं सुनी, उनकी बात को ठुकराया, उनके विरुद्ध बोला, उनके, उनके विरुद्ध कुड़कुड़ाहट नहीं कर, कुड़-, कुड़कुड़ाहट की, आप फोन नहीं उठाते, आप बात नहीं करते, आप समय नहीं देते, आप वो बहुत बिजी हो गए, आप बहुत बड़े हो गए, आप नहीं समय देते, कहीं और जाओगी, ये सब बातें प्रभु के दासों के खिलाफ जाना है। आप सुन रहे हो ना प्यारो? चेयर को हटाने दीजिए, आप सिर्फ सुनते रहिए। अगर आपको लगता है प्यारो कहीं पर भी आपने प्रभु के दासों के खिलाफ जाकर उनको ऑफेंड किया है, उनका अपमान किया है, हम आपको ये समय देंगे प्यारो, आप अपने घुटनों के बल जहां कहीं भी बैठना चाहते हो घुटनों के बल बैठे। कहीं पर भी कोई भी समय आपने कुछ बोला है, प्रभु का आत्मा आपको याद दिलाएगा। आप माफी मांगिए, क्षमा मांगिए पूरे हृदय से। प्रभु से कहिए प्रभु तू मुझे क्षमा कर।
आप कहिए पवित्र आत्मा से, पवित्र आत्मा आप मुझे बताइए कहाँ मैंने आपके अभिषेक दास दासियों के खिलाफ बोला। कोई भी तेरे अभिषेक दास दासियों के विरुद्ध में गया, उनकी नहीं सुनी, उनकी बात को मैंने काटा, उनका मैंने अपमान किया, उनको मैंने लाइटली लिया, वो तो मेरे भाई है, वो तो मेरे साथ ही रहते हर बार, मैंने अगर लाइटली लिया है उनकी बातों को, उनका रिस्पेक्ट नहीं किया, प्रभु तू मुझे क्षमा कर। दाऊद ने अपना, अपना अभिषेक इसलिए बना रहे, बनाए रखा क्योंकि उसने अभिषेक दासों का सम्मान करना सीखा था। आप अपना अभिषेक बनाए रखोगे और उससे बढ़ा पाओगे जब आप अभिषेक दास दासियों का सम्मान करना सीख लोगे। अगर आपको लगता है कहीं पर भी आपने कोई भी प्रभु के दास दासी के खिलाफ गए हो, बोला है, किया है, क्षमा मांगे, क्षमा मांगे प्यारो। इस समय हम आपको देते हैं, प्रभु की आत्मा आपसे व्यवहार करेगी और हम थोड़ा समय आपको दे, दे रहे हैं, तब हम दुआ करेंगे आपके लिए कि प्र-, प्रभु की आत्मा आपको बताए। ऐसी कोई भी बात है जो प्रभु के लोगों के खिलाफ, प्रभु के आत्मा के खिलाफ, प्रभु के दासों के खिलाफ आपने कही हो, प्रभु की आत्मा आपको बताएगी। आप मांगे प्रभु से कहे, पवित्र आत्मा आप मुझे बताइए, पवित्र आत्मा आप मुझे कहिए कि मैंने कब कहा आपके कौन से दास के खिलाफ कुछ बोला करा है। और पवित्र आत्मा जब आपको बताए, आप माफी मांगे प्रभु से, कहिए प्रभु तू मुझे क्षमा कर, प्रभु तू मुझे माफ कर। और प्रभु आज आपको उस बात के लिए माफ करेंगे। प्यारो प्यारो फिर से हम आपको याद दिलाना चाहते हैं, दाऊद ने अभिषेक व्यक्ति का सम्मान किया और इसलिए वो अभिषेक में बना रहा, बढ़ता रहा। आप अभिषेक व्यक्तियों का सम्मान करें ताकि आप अभिषेक में बने रहे और बढ़ते रहे, उसे गवा ना बैठे। वो अभिषेक ऐसा ना हो आपके जीवन में काम न करे आपकी गलती के कारण, आपका उसको रिस्पेक्ट नहीं देने के कारण। इस समय आपका है, दुआ करें प्रभु की आत्मा आपको जो भी बातें बता रहा है, कहिए प्रभु से, कहीं पर भी आपकी गलती को प्रभु बता रहा है उसके लिए माफी मांगे। कुछ भी बोला है, करा है, प्रभु से माफी मांगे और फिर हम आपके लिए दुआ करेंगे।
ये समय गंभीर है प्यारो, कि ये बहुत ही गंभीर बात है। प्रभु के दास दासियों के खिलाफ जाना, उनके विरुद्ध बोलना, प्रभु ने जिस, जिसको आपके ऊपर अपॉइंट किया है उनके खिलाफ बोलना वो गंभीर बात है।
मेरी सोचों में, मेरे ख्यालों में तू
अगर आपने ऐसा किया है आप माफी मांगे। अगर कहीं पर भी आपने कुछ ऐसा बोला है, इंसल्टिंग शब्द,
रुआ रुआ
आप माफी मांगे।
रुआ।
जज किया, न्याय किया, प्रभु के दास दासियों का क्षमा मांगे। आपके व्यवहार के द्वारा उनका दिल दुखाया, आप क्षमा मांगे। उनकी बात को आपने काटा, आप माफी मांगे। उनकी बात के खिलाफ आप गए, माफी मांगे। उससे कुछ छिपाया, आप माफी मांगे।
अपनी
उनकी और हृदय साफ नहीं रखा, क्षमा करे, क्षमा मांगे प्यारो।
ऐ रूहे पाक खुदा,
प्रभु की आत्मा आपको बताएगी कहाँ, कैसे, कौन से वक्त में आपने प्रभु के दास दासियों के खिलाफ जाकर कोई ऐसी बात करी। प्रभु की आत्मा आपको बताएगी। आप उस बात के लिए क्षमा मांगे प्यारो, आप उस बात के लिए माफी मांगे। प्रभु से कहे, प्रभु मैं माफी माँगता हूँ, माफी माँगता, मांगती हूँ जहाँ मैंने आपके दास दासियों को दुखी किया हो। अभिषेक का सम्मान करे तो अभिषेक को पाओगे प्यारो। हमें अभिषेक प्रभु के दास दासियों का सम्मान करना है प्यारो। और अगर आप माफी मांगते हो तो हाथों को उठाकर कहे, प्रभु अब से मैं तेरे अभिषेक दास दासियों का सम्मान करो, उनको ऑफेंड नहीं करो, उनके खिलाफ नहीं जाओ, उनको लाइटली ना लो। उनसे ज्यादा भले मैं फैमिलियर हूं, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है वो आम इंसान है। वो आपके द्वारा अपॉइंट किया गया, अनॉइंट किया गया आपका दास है प्रभु। मैं ये कभी ना बोलूं प्रभु तू ऐसा अनुग्रह मुझ पर होने दे। री बानी मारा लाबा सुखोरी नी नाना मारा लाबा खारा लाबा री नाना ना मारा लाबा रा रा बा रा बा री प्रोनेम रोलो से खेर ले नाना मारा बा खारी अंदारा लाबा रे बे री परे नाम और लोबो से खेर अंदारा लाबा रे बे नाना ना मारा लाबा री सेबेरी अंदारा लाबा से खेरी नाना ना मारा लाबा रो ब्रोनीम रले सिखे थारा लाबा री नाना ना मारा लाबा। आप में से कुछ लोग प्यारो प्रभु के दासों ने दुआ करी फिर भी चंगे नहीं हुए, अभी भी वही बी-, वही बीमारी आपके शरीर में है, क्योंकि जिसके पास आपने दुआ करवाई उसके लिए आपको रिस्पेक्ट नहीं था।
वही दास दूसरों के लिए दुआ करता था और बड़े काम होते थे, लेकिन आपके जीवन में वो अभिषेक ने काम नहीं किया कि प्रभु के दास को आपने ऑफेंड किया था, अपमान किया था और उसने ठंडे कलेजे से दुआ करी, वो रिलीज नहीं कर पाया अनॉइंटिंग, अभिषेक और वो रिलीज नहीं कर पाया। प्रभु से कहे, प्रभु कई ऐसी आशीषों को मैंने अभी नहीं पाया क्योंकि मैंने अभिषेक का सम्मान नहीं किया। प्रभु आज से मैं अभिषेक का सम्मान करो, अभिषेक दास दासियों का सम्मान करो। संडे स्कूल के बच्चे, आपके संडे स्कूल टीचर अनॉइंटेड है संडे स्कूल में सेवा देने के लिए। अगर आप संडे स्कूल के बच्चे, आप पेरेंट संडे स्कूल के टीचर की नहीं सुनते, आप उनके ऊपर जो अभिषेक है उसको ऑफेंड करते हो, आपका बच्चा कभी ऊपर नहीं आएगा। संडे स्कूल के टीचर के खिलाफ मत जाए। प्रभु ने उनको वो सेवकाई के लिए अभिषेक किया है प्यारो, वो सेवकाई के लिए प्रभु ने उनको अभिषेक किया है। प्रभु ने उनको अभिषेक किया है ताकि वो आपकी स्पिरिचुअल केयर ले, वो आपके स्पिरिचुअल फादर मदर है। आप उनके रिस्पेक्ट करो, आपके बच्चे आशीष पाएँगे, आपके बच्चे उन्नति करेंगे अगर आप संडे स्कूल टीचर के रिस्पेक्ट करते हो, क्योंकि वो प्रभु के द्वारा अपॉइंटेड और अनॉइंटेड है आपके बच्चों की केयर लेने के लिए। कहीं पर भी आपने उनका अपमान किया है, उनको लाइटली लिया, उनकी बात को नहीं सुना, आप माफी मांगे, क्षमा मांगे। आपके बच्चों का भविष्य उज्जवल बनेगा अगर आप उनके स्पिरिचुअल फादर मदर की रिस्पेक्ट करोगे। प्रभु से कहे, प्रभु कहीं पर भी मैंने ये गलती करी है, प्रभु तू मुझे क्षमा कर। प्यारो, आज हम सिर्फ ये एक बात के लिए दुआ करेंगे, कहीं पर भी ऐसी कोई गलती करी हमने जो प्रभु के दास दासियों के खिलाफ कुछ बोलकर, कर कर, अपमान करके, अभिषेक प्रभु के दास दासियों को कहा नहीं करके, उनके खिलाफ जाकर उनका अपमान करके कोई भी गलती करी है, प्रभु से कहे, प्रभु तू मुझे क्षमा कर, लेकिन आज से ये अनुग्रह दे प्रभु, उनका मैं सम्मान करो, उनकी बातों को मानो। दाऊद को नबी ने कहा तू यहां जा, यहां मत जा, उसने वैसा ही किया। वो अभिषेक था, राजा बनने के लिए अभिषेक था, लेकिन उसने प्रभु के दास की मानी, प्रभु के दास का सम्मान किया। क्या प्रभु के दास दासियों का कहा करते हो, मानते हो? क्या पेरेंट आपके बच्चों के लिए प्रभु के दास दासी जो कहते हैं वो उनको सिखाते हो, करते हो उनके लिए या नहीं करते? अगर नहीं करते प्यारो, आप उनके ऊपर जो अभिषेक है उसका अपमान करते हो और वो काम नहीं करेगा आपके जीवन में। आपको उनका सम्मान करना सीखना है। ये सिद्धांत है, ये प्रभु की व्यवस्था है, ये प्रभु का नियम है, इसके खिलाफ कुछ नहीं होगा। मैं और आप ऐसा नहीं कह सकते अरे मैं भी प्रभु के द्वारा अभिषेक हूं। प्रभु के दासों का रिस्पेक्ट करना सीखे प्यारो, वो अभिषेक आपके जीवन में भी आएगा जिसकी आप रिस्पेक्ट करते हो।
पाकीज़गी से भर दे ये
यहाँ पर कुछ लोगों ने प्यारो प्रभु के दासों के लिए बहुत चीप बातें करी है, बहुत चीप। आप जीवन में कभी ऊपर नहीं आओगे, मेरी बात को ध्यान से सुने। कुछ लोगों ने प्रभु के दासों के लिए बहुत ही गंदी बातें करी है, बहुत चीप, बहुत निम्न लेवल की, बहुत निचले लेवल के। क्षमा मांगे प्यारो, क्षमा मांगे। आपको पता नहीं चलेगा दुष्ट आत्मा क्यों आपका पीछा नहीं छोड़ रही, आपको पता नहीं चलेगा आप ऊपर क्यों नहीं आ रहे हैं, क्यों अभी तक आपकी आशीष से ब्लॉक है। या आपने प्रभु के दासों के लिए बहुत निचले लेवल की बातें करी है, ऐसे शब्द यूज करे जो आपको नहीं करने चाहिए थे एक अभिषेक व्यक्ति के लिए। आपके मुंह से कुछ निकला है ऐसे शब्द, आप माफी मांगे, कहे प्रभु से, प्रभु तुम मुझे माफ कर, प्रभु तुम मुझे क्षमा कर, मेरे मुंह से ऐसे शब्द आपके अभिषेक दास के लिए निकले जो कभी नहीं निकलने चाहिए थे, प्रभु तुम मुझे क्षमा कर, माफी मांगे। ऐसे शब्द अगर आपके मुंह से निकले, प्रभु के दास दासियों के लिए क्षमा मांगे। प्यारो, हम चाहते कि वो भविष्य आपको मिले जो प्रभु ने आपके लिए रखा है। और ये ब्लॉक आज जब आप दूर कर रहे हो, वो भविष्य जो प्रभु ने आपके लिए रखा है, आप उसके लिए द्वारों को खोल रहे हो। वो उत्तम भविष्य जो आपकी आंखों ने नहीं देखा, कानों ने नहीं सुना, वो भविष्य के लिए जब आप पश्चाताप कर रहे हो, आप द्वारों को खोल रहे हो प्यारो, फिर से वो अनॉइंटिंग रिलीज होगा, फिर से वो ब्लॉकेजेस दूर हो गए और वो डेस्टिनी तक प्रभु आपको ले जाएगा जो प्रभु ने आपके लिए तय करी है। वो विजय की ओर प्रभु आपको ले जाएगा जो प्रभु ने आपके लिए तय करा है। दाऊद ने जब अभिषेक व्यक्ति का रिस्पेक्ट किया, उसकी सफर में वो आगे बढ़ा और एक दिन राजा बना जिसके लिए उसका अभिषेक करा गया था। प्रभु ने जिसके लिए आपका अभिषेक किया है वो बड़े ब्लेसिंग है, वो बड़ी बातें हैं। और आज ये ब्लॉक दूर करने के द्वारा आप उस आशीषों की ओर जाने के लिए एक बड़ा कदम ले रहे हो प्यारो, एक बड़ा कदम है प्यारो, एक बड़ा कदम है ये। हालेलुया।
हालेलुया। अगर आपने सच्चा पश्चाताप किया है, बड़े ब्लॉक को आपने दूर किया है, अगर आपने पश्चाताप किया है प्यारो, आप उस अभिषेक को पाओगे जो प्रभु ने आपके दासों के ऊपर रखा है। प्रभु ने आपके आप, आपके ऊपर जो अपॉइंट करे हैं वो दास दासियों के ऊपर रखा है। हालेलुया, हालेलुया। हाथ उठा और एक हाथ उठाए और कहे, प्रभु आज वो अभिषेक तू मुझे दे जो आपने इस जगह पर रखा है, जो इस सेवकाई पर रखा है, वो ब्लेसिंग की ओर मैं बढ़ना चाहता हूँ जो आपने मेरे जीवन के लिए रखा है, जो उत्तम आशीष आपने मेरे लिए रखे, उसकी ओर मैं बढ़ना चाहता हूँ। और आज यीशु मसीह के नाम में जो द्वार मैंने ब्लॉक करके रखे थे अभिषेक दासों का सम्मान नहीं करने के कारण, वो ब्लॉक द्वार खुल जाए, खुल जाए, खुल जाए, खुल जाए यीशु मसीह के नाम में। एक एक ऐसे बंद द्वार जो प्रभु के दासों का, अभिषेक दासों का सम्मान नहीं करने के कारण आज तक बंद थे, वो यीशु मसीह के नाम में खुले, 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 खुले। Receive in Jesus name, receive in Jesus name, receive in Jesus name. स्वीकार करें यीशु मसीह के नाम में, स्वीकार करें यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के नाम में। आपके जीवन में प्रभु आज तक कुछ ब्लॉक ऐसे थे जो अभिषेक दासों का सम्मान नहीं करने के कारण थे, उससे प्रभु दूर कर रहे हैं प्यारो, उससे प्रभु तोड़ रहे हैं, उससे प्रभु तोड़ रहे हैं। कुछ श्रापों को आपने इनवाइट किया था, कुछ शिक्षाओं को आपने इनवाइट किया था आपके जीवन में, अभिषेक दासों का सम्मान नहीं करने के कारण प्रभु आज उससे मिटा रहे हैं, प्रभु आज उससे दूर कर रहे हैं यीशु मसीह के नाम में। हालेलुया। रिसीव करें विश्वास से, प्रभु से कहे मैं विश्वास से, कहिए प्रभु मैं विश्वास से मेरे जीवन में अभिषेक दास दासियों का सम्मान नहीं करने के कारण जो बंद द्वार थे उसे मैं खोलता हूं, उसे मैं खोलता हूं, उसे मैं खोलता हूं, उसे मैं खोलता हूं। ऐसी आशीष से बोलिए, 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 ऐसी आशीष से जो अभिषेक दास दासियों का सम्मान नहीं करने के कारण अभी तक मैंने नहीं पाई थी, वो यीशु मसीह के नाम में आज से मैं पाऊंगा, आज से मैं पाऊंगा, आज से मैं पाऊंगा। उस आशीषों के द्वार मेरे जीवन में खुल जाए, उस आशीषों के द्वार मेरे जीवन में खुल जाए यीशु मसीह के नाम में। कहीं पर आपने शैतान को अवसर दिया था क्योंकि आपने अभिषेक दासों का सम्मान नहीं किया था। जिस अभिषेक के कारण आप सुरक्षित थे, उस बाड़े से आप बाहर जाने के कारण आपने कुछ दुष्ट आत्माओं को न्योता दिया था। आज मेरे पीछे बोले, यीशु मसीह के कार-, यीशु मसीह के नाम में अभिषेक दास दासियों का, अभिषेक सेवा का जो बाड़ा प्रभु ने बनाया उसका मैंने अपमान करने के द्वारा जो दुष्ट आत्माओं को नियमन, निय-, निमंत्रित किया था, जो दुष्ट आत्माओं को आमंत्रित किया था, आज उस समय, आज उस समय यीशु मसीह के नाम में मेरे जीवन से निकलने के लिए, मेरे परिवार से निकलने के लिए, मेरे शरीर से निकलने के लिए आज्ञा देता हूँ यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के नाम में, यीशु मसीह के नाम में। Fire, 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 fire in Jesus name. यीशु की आग उतर आए, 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 पवित्र आत्मा की आग उतर आए, पवित्र आत्मा की आग उतर आए। फायर, फायर, फायर। शैतान के कामों को जलाया जाए, आए हुए श्रापों को जलाया जाए। अभिषेक का सम्मान नहीं करने के कारण आए हुए श्रापों को जलाते हैं, दुष्ट आत्मा को जलाते हैं, शैतान के कामों को तोड़ते हैं, बंद द्वारों को खोलते हैं यीशु मसीह के नाम में। Fire, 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 fire. और आग, और आग, और आग। हेवनली फायर, होली गोस्ट फायर, पवित्र आत्मा की आग, पवित्र आत्मा की आग, पवित्र आत्मा की आग उतर आए, और उतर आए, और उतर आए, और उतर आए यीशु मसीह के नाम में, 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 यीशु मसीह के नाम में। रिबोनी मारा लाबा खारी ना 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 मारा लाबा रोब्रो नेम रले से खेरे ले बे ने नो मोरोलो से। Receive, receive, receive fire, receive fire, receive fire, receive your healing, receive your blessings, receive your miracle in Jesus' name. Receive financial blessing, receive financial blessing, receive financial blessing, receive financial blessing in Jesus' name. Curse टूटे, श्राप टूटे, बंधन टूटे, दुष्ट आत्माएं निकल जाए, निकल जाए। रिबोनी मारा लबा खारी ना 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 मारा लबा खारी अला ला ना ना मारा लबा। Free, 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 free. Be free, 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 Jesus mighty name. Be free, Jesus mighty name. Be free, Jesus mighty name. और आग, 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 और आग। रिसीव, विश्वास से स्वीकार करो, विश्वास से स्वीकार करो। ये समय यहाँ वहां देखने का समय नहीं है, ये समय पाने का है। आपको जरूरत है, भूख से मांगो, मांगो प्रभु की फायर, प्रभु की आग उतरे और अधिक, और अधिक, और अधिक, और अधिक। रिबोनी मारा लबा सेखेरी ना मारा लबा खोरी ले बेसे। Fire, receive fire, receive fire, receive fire, receive fire. और आग, और आग, और आग।
और आग, और आग। शैतान के कामों को जलाते इस जीवनों से, शैतान के कामों को जलाते यीशु मसीह के नाम में। ओ री बेनी मारा लाबा शखो थोरोलो बोरे रे। प्रभु, जिन्होंने सच्चा पश्चाताप किया है, जिन्होंने सच्चा पश्चाताप किया है प्रभु, हम प्रार्थना करते हैं यीशु मसीह के नाम में, उनके लिए स्वर्ग के द्वार खुले, उनके लिए स्वर्ग के द्वार खुले, उनके लिए स्वर्ग के द्वार खुले। रिसीव करिए, रिसीव करिए। जिन्होंने सच्चा पश्चाताप किया है, सच्चा पश्चाताप आपके लिए स्वर्ग के द्वारों को खोल रहा है प्यारो। आपको भी नहीं पता था क्यों आज तक आपने आशीष नहीं पाए, क्योंकि आपने प्रभु के दास दासियों को ऑफेंड करा था। लेकिन आज जब आपने सच्चा पश्चाताप किया है, आपके जीवन में आप उस आशीषों को पाने वाले हो जो आपके लिए प्रभु ने रखी थी, जो डेस्टिनी तक प्रभु ने आपको ले जाना था। वहाँ सफर आगे बढ़ेगा, अब वहाँ, वहाँ के लिए सफर आगे बढ़ेगा। स्वर्ग के द्वार खोले यीशु मसीह के नाम में। ओ स्वर्गीय ब्लेसिंग को हम रिलीज करते हैं आपके लिए, स्वर्ग के ब्लेसिंग को रिलीज करते हैं यीशु मसीह के सामर्थ्य और महान नाम में। जीसस माइटी रे रिबोनी मारा ला बखारा ला ना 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 मारा ला बारा बा रो ब्रो नेम रे ले से खेरे ले बो नो मो रो लो बो से खेरे ले ना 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 मारा ला बा रो बो रे खेरी अंदारा ला बारा बारा ना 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 मारा ला बा रिखारी ना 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 मारा ला बा रे खेरे ले ना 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 मारा ला बारा रा। उस दुष्ट आत्मा को मांगना देते निकल जाए। जो दुष्ट आत्माएँ अभिषेक दासों का सम्मान नहीं करने के द्वारा इन जीवनों में अनुमति पाई थी, आज उनकी अथॉरिटी को हम कैंसिल करते हैं। प्रभु ने दी हुई अथॉरिटी के कारण यीशु मसीह के नाम में वो दुष्ट आत्माएँ निकल जाए इन शरीरों से, इन जीवनों से। Right now, right now, right now, right now, यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। ओ रिबानी मारा लाबा खारा लाबारी नो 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 मोरोले। Be free, be blessed in Jesus' name.
आखिरी प्रार्थना में हम जाना चाहते हैं। कुछ बातें हम आपको बोलना चाहते हैं, इन बातों को गंभीरता से लीजिए प्यारो। जो फाइनली जो निचोड़ होता है, प्रभु के दास आपको फाइनल हमेशा कुछ ना कुछ वर्ड्स आपको बोल रहे हैं काफ़ी दिनों से। Those are golden advices, वो सारी बातें सुनहरी सलाह है। अगर आपने उसको दरकिनार किया है तो आप बहुत सारी चीज़ों को गवा बैठते हो। आप यहाँ से बहुत कुछ रिसीव करके जाते हो, बट घर पे खो बैठते हो।
पिछले संडे उससे पहले भी बहुत सारी बातें आपको फाइनली बोली गई थी कि ये करना है, ऐसे चलना है, ऐसे रहना है, बट बहुत सारे लोग उन बातों को गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। संसार में जाते ही वो भूल जा रहे हैं आप में से बहुत सारे लोग कि आपने क्या पाया है, आपकी लाइफ अलग की हुई है, आपकी लाइफ सेम नहीं रहनी चाहिए। अपने आप को अगर कॉन्सिक्रेट मतलब अलग नहीं करते हो तो वो सारी चीजें फिर से आपके जीवन को छोड़कर जो गई है उस अभिषेक को वापस निकाल लेगी। शाऊल राजा ने बहुत बड़ा अभिषेक पाया था, वो प्रॉफेट भी बन चुका था, भविष्यवाणी का वरदान पाया था, बट वो प्रभु के कहने में नहीं रहा, वो प्रभु के दास की सलाह पर नहीं चला और उसने जो था वो भी गवा दिया। पूरी लाइफ टॉर्मेंटिंग लाइफ वो जीता रहा। आप कौन सी लाइफ चुनते हो? एक टॉर्मेंटिंग लाइफ जिसमें आप परेशान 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 समस्या से उलझे रहो, झगड़ों से, विवाद से, बीमारियों से, दुष्टात्मा से, गुलामी से उलझे रहो। अगर आप आज भी इन शब्दों को गंभीरता से नहीं लोगे, वैसा ही जीवन चालू रहेगा। आप लाख दुआ करवा लो, लाख अभिषेक ले लो, बट आप अगर घर में नहीं बदलोगे तो बाहर और प्रभु के भवन में वही लाइफ रहेगी, आप खाली के खाली रह जाओगे। प्लीज प्लीज इन बातों को गंभीरता से लीजिए। ये इसीलिए बदल रहा है प्रभु आपको, इसीलिए प्रभु आपको अभिषेक, सामर्थ और छुटकारा दे रहा है कि आपकी डेली लाइफ बदले। क्या बदले? रोज की लाइफ। बोले रोज की लाइफ। जब तक आपका रूटीन नहीं चेंज होगा तब तक बहुत सारी आशीष को आप गु-, आप ऐसे ही गवा दोगे। सुन रहे हैं आप लोग? सीरियल्स देखना किसनों ने, कितनों ने छोड़ दिया है? गेम्स खेलना कितनों ने छोड़ दिया है? गंदी बातें करना कितनों ने छोड़ा है? निंदा करना भी छोड़ दीजिए। किसी की बात किसी के आगे करना हमारे लिए नहीं है। वो आपके मुंह से हमेशा प्रभु की चर्चा निकले। आपकी बातें अगर गलत चीजों को, दुनिया में बहुत सारा ज्ञान है जिनको लोग ज्ञान बोलते हैं, बट वो ज्ञान नहीं है। अगर आप उसको भी अपने मुंह पर लेते हो, फलाना ने ये कहा, इस संत ने ये कहा है, वो लाइफ है, वो ऐसा सिखाते हैं, यीशु सिखाते, वो ही आपके अभिषेक को बचा सकता है। दुनिया के सिद्धांतों में चलोगे आप अपने अभिषेक को गवा बैठोगे। हमारे लिए सिर्फ और सिर्फ बाइबल और उसकी बातें हैं जिसको हमें फॉलो करना है। सो प्लीज इन बातों को सीरियसली लीजिए। और प्रेम और विश्वास ये ही सामर्थ को एक्टिव रखता है, अभिषेक को एक्टिव करता है। प्रेम और क्या बोला? विश्वास। और विश्वास एक्टिव होता है प्रेम के द्वारा। ये दो चीज के बगैर कुछ नहीं चलने वाला है। इसलिए प्लीज जो भी लाइफ जिए, पर्सनल लाइफ में आपके जीवन में जो चीज है उसको वेदी पर चढ़ा दीजिए, नहीं तो जो पाया है वो आप रिसीव नहीं कर पाओगे, उसको हैंडल नहीं कर पाओगे, गवा बैठोगे। इतना तो समझ में आ जाना चाहिए कि मेरी लाइफ अलग है, मुझे कुछ अलग लाइफ के लिए बुलाया गया है। मैं क्यों मेरे परिवार में से दूसरे भी है वो क्यों नहीं प्रभु में आए, मैं ही क्यों पहले आया हूं? क्योंकि आपको प्रभु ने चुना है। आप संसार के नियम और सिद्धांतों को छोड़िए और प्रभु की बातों को अपनाइए। बाइबल पढ़िए, पचास पचास अध्याय पढ़ सकते हो क्या आप? ये भूख मांगिए नहीं है तो, मैं ऐसा नहीं कहता हूं इतना पढ़ना ही है, बट पढ़िए, निकालिए समय। आप समय नहीं निकालोगे, सांसारिकता रेडी है आपके अभिषेक को खाने के लिए। मैं बहुत सीरियसली होश हवास में बोल रहा हूं ये बातें। नहीं लोगे तो आने वाले दिनों में बहुत कुछ गवाओगे। जो सीरियसली फॉलो करेंगे वो बड़ी आग को रिसीव करेंगे। प्यारो, आइए प्रार्थना करते हैं और प्रभु के हाथों में हमारे जीवन को सौंपते हैं। खड़े हो जाएँगे अपने स्थानों पर। ओ हालेलुया, धन्यवाद परमेश्वर। Thank you परमेश्वर पिता, हम आभार मानते हैं प्रभु, आज आपने फिर से प्रभु आपकी बातों से हमें समझ दी, शिक्षा दी, ज्ञान दिया परमेश्वर, क्योंकि अज्ञानता की वजह से बहुत सारे लोग फिर से बंदीवास में जा रहे हैं। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं प्रभु आज प्रभु तेरी महिमा के लिए जो भी आज पाया है, सीखा है, रिसीव किया है, अनॉइंटिंग पाया है, सामर्थ पाई है, छुटकारा पाया है, प्रभु उसको संभाल कर रखने का ज्ञान और बुद्धि इनके जीवन में इम्पार्ट होता जाए प्रभु, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए, बढ़ता जाए। आपकी आवाज, आपकी बातें इनको डेली लाइफ में, रूटीन लाइफ में गाइड करे परमेश्वर। हर एक गंदी चीजों से, गंदी बातों से और ऐसी हर एक चर्चाओं से जो फिजूल की फालतू चर्चा है, उनसे इन्हें अलग करे परमेश्वर। उन फालतू चर्चाओं को परखने के लिए बुद्धि और ज्ञान का आत्मा दीजिए प्रभु, ताकि उस अभिषेक को संभाल कर रख सके परमेश्वर। प्रभु सिखाइए जो चीजें अनमोल है उसे संभालना। यीशु के नाम में हम आज प्रार्थना करते पिता। Thank you प्रभु, आराधना करने के लिए आपने अनुग्रह दिया पिता। प्रभु गवाही देने के लिए आपके अद्भुत कामों को प्रभु हम महिमा दे सके सुनकर, उसके लिए अनुग्रह दिया। हम धन्यवाद करते हैं उस मौके के लिए पिता। सारा आदर, महिमा, मान और गौरव आपको मिले पिता। आपकी मुलाकात के लिए, आपकी चंगाई, छुटकारे के लिए धन्यवाद करते प्रभु। आपकी इच्छा हमारे जीवन में रोज बरोज पूरी होती जाए। हम रोज खुद का, खुद की ख्वाहिशों का, खुद की इच्छाओं का इनकार करे परमेश्वर। प्रभु यीशु के नाम में क्रूस पर चढ़ाना सीखे उन बातों को पिता, हमें यह अनुग्रह दे परमेश्वर। हम यीशु के नाम में प्रार्थना करते हैं पिता, यीशु मसीह के नाम में। आइए परमेश्वर की सिखाई हुई प्रार्थना साथ मिलकर बोलेंगे। स्वर्ग में हमारे पिता, उस शब्द से बोलेंगे, जैसे स्वर्ग में तेरी इच्छा पूरी होती है वैसे ही पृथ्वी पर हो। हम आकाश नहीं बोलेंगे, स्वर्ग बोलेंगे। हे हमारे पिता, तू जो स्वर्ग में है, તમારું નામ પવિત્ર મનાવો, તમારું રાજ્ય આવો, જેમ સ્વર્ગમાં તેમાં પૃથ્વી પર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાવ. દિવસની અમારી રોટી આજ અમને આપો. જેમ અમે અમારા અપરાધીઓને માફ કર્યા છે તેમ તમે અમારા અપરાધ અમને માફ કરો. અમને પરીક્ષણમાં ન લાવો, પણ ભૂંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો. કેમ કે રાજ્ય તથા પરાક્રમ તથા મહિમા સર્વકાળ સુધી તમારા છે. आमीन, आमीन, आमीन। अब उस महान पिता परमेश्वर का असीम गहरा अद्भुत प्रेम, यीशु मसीह का अनुग्रह और फेवर और पवित्र आत्मा की सहभागिता, उसकी सामर्थ और संगति हर एक विश्वासियों के साथ, हर एक अभिषेक, छुटकारा और आपकी आशीष को पाए हुए लोगों के साथ, हर एक यीशु मसीह के पीछे चलने वाले विश्वासियों के साथ हमेशा तक बनी रहे। आमीन, आमीन, आमीन।